Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपका मैं चैनल में स्वागत करता हूँ। तो आज हम आप बात करेंगे O LEVEL का जो हम लोग का क्लासेस चल रही थी उसमें बात करेंगे what is firewall, FDDI और एसएसएल की। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से इसका नोट्स है, पूरे हिंदी और मैं आपको एक्सप्लेन एक्सप्लेन कर देंगे, डायग्राम दिखा देंगे। तो चलिए अब बात करते हैं फायरवॉल के बारे में सबसे पहले, उसके बाद आपका एफडीडीआई, उसके बाद एसएल है। तो सबसे पहले फायरवॉल की बात करें तो फायरवॉल का मैं आपको पहले डायग्राम दिखा देता हूँ किस प्रकार से फायरवॉल आपका काम करता है। तो जैसे कि नाम से ही आप देख रहे हैं कि फायरवॉल यानी कि आग की दीवार, यानी कि फायरवॉल हो गई आपकी दीवार और फायर यानी कि आग हुई। तो मान लीजिए आपकी कोई कनेक्टिविटी चल रही है, ये आपका सर्वर लगा हुआ है यहाँ पे, ये आपकी कनेक्टिविटी यहाँ से चल रही है और बीच में आपकी कोई फायरवॉल लगी हुई है और एक कनेक्टिविटी आपकी इधर से चल रही है। तो फायरवॉल आपका काम क्या करता है, जो कि ब्लॉक और अलाउ का काम करता है, यानी कि आपकी जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है उसको ब्लॉक करने का, या आपकी वेबसाइट जो है उसको ब्लॉक करने का, उसको अलाउ करने का काम करता है। जब भी कोई जंक फाइल होती है, कोई भी वायरस होते हैं, कोई भी वॉर्म होता है आपके इंटरनेट कनेक्टिविटी में, या आपको कोई हैक करने की कोशिश करता है या कोई भी चीज़ आपके सामने गलत चीज़ें करने की कोशिश करेगा, तो फायरवॉल आपके में एक तरह से दीवार का काम करेगा, जो कि आपके नेटवर्क को रोकेगा, आपकी आईपी एड्रेस को ट्रेस करेगा कि इस आईपी एड्रेस को आपको ब्लॉक करना है कि आपको अलाउ करना है, वो ऑटोमेटिकली अपने आप प्रोसेस करेगा। तो ये आपका जो बेसिकली काम करता है। तो आप देख सकते हैं जैसे कि ये यहाँ पे फायर एक बॉल लगी हुई है, यहाँ पब्लिक आईपी एड्रेस चल रहा है, एक यहाँ पे प्राइवेट आईपी एड्रेस चल रहा है, ये दोनों आईपी एड्रेस हैं। बीच में फायरवॉल आपकी लगी हुई जो कि आपकी रोक रही है एक से कनेक्टिविटी को दूसरी कनेक्टिविटी में। तो सभी के आगे फायरवॉल आपका होता है, बिना फायरवॉल के आपकी इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं चलती है, क्योंकि इस चीज़ से आपकी सिक्योरिटी अलाउ और डिसअलाउ होती है। तो ये सभी आईपी एड्रेस के साथ ये आपकी वर्क करती हैं। तो चलिए देखते हैं डिटेल में क्या चीज़ें हैं फायरवॉल के बारे में। तो फायरवॉल आपका क्या है, कंप्यूटर में फायरवॉल एक नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम है जो पूर्व निर्धारित सिक्योरिटी नियमों के आधार पर इनकमिंग और आउटगोइंग नेटवर्क ट्रैफिक को मॉनिटर करता है और कंट्रोल करता है। जैसे कि मैंने बताया कि आपका जो फायरवॉल नेटवर्क है वो आपके इनकमिंग यानी कि जो आपका कनेक्शन आ रहा है और जा रहा है उस नेटवर्क को कंट्रोल करता है, उसको मॉनिटर करता है, फिल्टर करता है कि ये आपका आपके लिए सही है कि नहीं। फायरवॉल आमतौर पर एक विश्व विश्व विश्वसनीय इंटरनल इंटरनल नेटवर्क और अविश्वसनीय एक्सटर्नल नेटवर्क के बीच एक बैरियर एस्टेब्लिश करता है, जैसा कि इंटरनेट आपका होता है। जो मैंने आपको बताया अभी कि आपका फायरवॉल जो आपका नेटवर्क के बीच में एक नेटवर्क एस्टेब्लिश कर देता है इस प्रकार से वॉल के रूप में, जिसके कि आपको सिक्योरिटी मिलती है आपके इंटरनेट कनेक्टिविटी में। फायरवॉल का मुख्य उद्देश्य कम सुरक्षित एरिया से एक असुरक्षित एरिया को अलग करना और दोनों के बीच कम्युनिकेशन को कंट्रोल करना होता है। आगे बढ़ते हैं तो डायग्राम मैंने आपको दिखा दिया किस प्रकार से काम करता है। फायरवॉल एक मशीन से पूरे नेटवर्क तक किसी भी भी किसी भी चीज़ के इनबाउंड और आउटबाउंड कम्युनिकेशन को कंट्रोल कर सकता है। फायरवॉल हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर या दोनों का एक कॉम्बिनेशन होता है। तो फायरवॉल जो आपका होता है एक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों का कॉम्बिनेशन आपका होता है। आप उसको हार्डवेयर भी कह सकते हैं और सॉफ्टवेयर भी कह सकते हैं। फायरवॉल का उपयोग अक्सर आधुनिकीकृत इंटरनेट यूज़र को इंटरनेट से कनेक्ट प्राइवेट नेटवर्क के एक्सेस को रोकने के लिए किया जाता है। तो इंटरनेट से अगर आप कनेक्ट हैं तो प्राइवेट नेटवर्क जो आपका होगा वो उसको रोकने की कोशिश करेगा। सभी डेटा को फायरवॉल के माध्यम से इंट्रानेट पास में एंट्री करते हैं या बाहर जाते हैं, उससे प्रत्येक प्रत्येक पैकेट को चेक किया जाता है और जो सिक्योरिटी क्राइटेरिया को पूरा नहीं करता उसे ब्लॉक कर दिया जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी आपको कि जो दो नेटवर्क आपके चल रहे हैं पब्लिक प्राइवेट से, तो प्राइवेट से जो आपका नेटवर्क आ रहा है आपके पब्लिक नेटवर्क पे, अगर वो सिक्योर नहीं है, अगर उसमें कोई फाइल सही नहीं है, तो वो उसको आने नहीं देगा। सिक्योरिटी के रूप में आपको वो क्राइटेरिया को अगर पूरा नहीं कर रहा होगा, फुलफिल नहीं कर रहा होगा, तो वो उसको ब्लॉक कर देगा। उसी को कहते हैं आप फायरवॉल कभी आपने ऊपर देखा होगा तो रेड और ग्रीन कलर की लाइट उसमें जलती रहती है सॉफ्टवेयर में, और उसमें अलाउ और ब्लॉक का ऑप्शन मिलता है। तो फायरवॉल अगर आपको देखना है तो अपने कंप्यूटर के कंट्रोल पैनल में जाएँ, वहाँ पे आपको फायरवॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आमतौर पर फायरवॉल को बाहर की दुनिया में आधुनिक इंटरैक्टिव लॉगिन के से बचाने के लिए कॉन्फ़िगर किया जाता है। यह आपके नेटवर्क के मशीनों में प्रवेश करने से हैकर्स को रोकने में मदद करता है। तो मैंने आपको बताया अभी। अधिक सोफिस्टिकेटेड फायरवॉल बाहर के अंदर आने वाले ट्रैफिक को ब्लॉक कर देते हैं, लेकिन अंदर के यूज़र को बाहर की तरफ से और अधिक आसानी से कम्युनिकेशन करने की अनुमति देता है। तो सिंपल सा है फायरवॉल आपका। आगे देखते हैं। तो ये नेटवर्क आपका लगा हुआ है फायरवॉल यहाँ पे, और ये आपका रोकेगा, इधर से इंटरनेट कनेक्टिविटी चल रही है वैन की और ये लैन की चल रही है, तो ये आपको कनेक्टिविटी सुरक्षित करेगा अगर आपको कोई पब्लिक नेटवर्क आपको ट्रेस करने की कोशिश करेगा। आगे चलते हैं, देखते हैं। तो फायरवॉल के फ़ायदे क्या हैं उसको भी देखते हैं। तो ट्रैफिक को मॉनिटर करता है आपका फायरवॉल, आपके कंप्यूटर नेटवर्क में प्रवेश कर रहे सभी ट्रैफिक पर नज़र रखता है। एक दो तरफा फायरवॉल डबल ड्यूटी करता है और दूसरे नेटवर्क से बाहर जाने वाली ट्रैफिक पर भी नज़र रखता है। नेटवर्क इंफॉर्मेशन पैकेट में भेजी जाती है, इस पैकेट को फायरवॉल चेक करता है और यह तय करता है कि इसमें सभी खतरनाक कुछ तो नहीं है। तो इसमें आपका वही चेक करेगा फायरवॉल आपका कि इसमें कोई फाइल ऐसी तो नहीं है जो आपका सिस्टम को ख़राब करे, आपके नेटवर्क को ख़राब करे या हैक करे या जो भी करे, तो उसको वो चेक करता है। अगर वो इसमें फुलफिल नहीं होता है उनके क्राइटेरिया में तो वो उसको ब्लॉक कर देता है। उसके बाद आपका है ट्रोजन्स को ब्लॉक करता है, यानी कि जो आपके ट्रोजन्स होते हैं, आपके वायरस होते हैं, उनको ये आपको ब्लॉक करता है। किस प्रकार से करता है वो भी देख लेते हैं। फायरवॉल ट्रोजन हॉर्स को, ट्रोजन हॉर्स आपने देखा होगा वायरस होता है, जब आप आप देखते हैं माउस आपका आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, रिफ्रेश करता है अपने आप ही बार बार, तो वही सब आपका ट्रोजन वायरस होते हैं, या आपकी फाइलें फोल्डर बनती चली जाती हैं, ब्राउजर ब्राउजर ओपन होते जाते हैं। इस प्रकार से आपने देखा होगा फायरवॉल ट्रोजन हॉर्स को ब्लॉक करने में सहायता करता है। इन ब्लॉक के घुसपैठिए आपके कंप्यूटर की फाइलों के साथ चिपक जाते हैं और फिर जब आप यह फाइल भेजते हैं तो डेस्टिनेशन पर और अधिक नुकसान करते हैं। तो आप देख सकते हैं ट्रोजन विशेष रूप से खतरनाक होते हैं, लेकिन क्योंकि वे चुपचाप ट्रांसमिट होते हैं। जब तक अजीब बातें आपके कंप्यूटर पर नहीं हो जाती हैं तब तक आपकी उपस्थिति में अन, अनजान होते हैं। फायरवॉल उन्हें रोक सकता है इससे पहले कि वे कंप्यूटर को इन्फेक्ट करें। तो फायरवॉल आपका प्रोटेक्ट करता है ट्रोजन वायरस से, जैसे कि आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया अभी कि कभी कभार आप यूज़ करते होंगे अपना कंप्यूटर या डेस्कटॉप, तो जब आपकी कनेक्टिविटी कनेक्ट रहती है तो आप देखते हैं कि माउस आपका आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है या बार बार आपके पेज ओपन हो रहे हैं, एक्स्ट्रा इंटरनेट इंटरनेट के पेज ओपन हो रहे हैं बार बार, तो इसी कारण होता है आपका, तो उसको ये कंट्रोल करता है। आगे देखते हैं हैकर्स को रोकता है। तो फायरवॉल होने से हैकर्स आपके नेटवर्क से बाहर रहते हैं। फायरवॉल सिक्योरिटी के बिना हैकर अपने कंप्यूटर को आसानी से हैक कर सकता है या वायरल वायरस फैला सकता है। तो ये अगला पॉइंट हो गया। फोर्थ नंबर है आधुनिकीकृत रिमोट एक्सेस में सुरक्षा करता है। आपके कंप्यूटर पर होने वाली सबसे ख़राब चीज़ों में से एक है आधुनिकीकृत हैकर द्वारा आपके नेटवर्क या पीसी का रिमोट एक्सेस फायरवॉल इन सभी अनधिकृत रिमोट एक्सेस को रोकता है। यानी कि रिमोट एक्सेस जो आपका शेयरिंग होता है, आपका नेटवर्क जो शेयरिंग होता है कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में एक्सेस करने के लिए, तो उसके माध्यम से भी आप इस कंप्यूटर से इस कंप्यूटर में वायरस को प्रवेश करा सकते हैं। लेकिन अगर इसमें फायरवॉल की सिक्योरिटी लगी होगी यहाँ पे, तो ये इसको ट्रेस नहीं कर पाएगा और इसको वायरस वगैरह भेज नहीं पाएगा। तो ये भी इसको रोकने का काम आपका करता है रिमोट एक्सेस को भी। आगे चलते हैं तो फायरवॉल के प्रकार कितने होते हैं ये भी आपको बताना चाहिए। तो मैंने सारे प्रकार ले लिए, सबको एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि ये आपका पूछा नहीं जाता है। प्रकार आप लिख सकते हैं, प्रॉक्सी फायरवॉल है आपका पहला नंबर है, सेकंड है स्टेटफुल इन्फेक्शन फायरवॉल, थर्ड है यूनिफाइड थ्रेड मैनेजमेंट यानी कि उसको कहते हैं यूटीएम, नेक्स्ट आपका नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल जिसको कहते हैं एन जी एफ डब्ल्यू। तो इतना था आपका फायरवॉल का टॉपिक, सिंपल सा है, लेकिन इसमें लिखना है आपको कम से कम एक पेज से डेढ़ पेज, दो पेज आपको फायरवॉल के ऑप्शन में लिखने हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं जो कि हमारे पास है एफ डी डी आई क्या है। एफ डी डी आई आपको कहते हैं फाइबर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होता है आपका, यहाँ पे जैसा कि दिया गया है fibre distributed data interface. F D D I के बारे में पूरी नोट्स यहाँ पे लिखी हुई है, अभी आपको दिखाते हैं। इससे पहले चलते हैं डायग्राम पे। तो एफ डी डी आई का जो डायग्राम है इस प्रकार से, तो फाइबर की एक तरह से कनेक्टिविटी दिखाई गई है इसमें, किस प्रकार से फाइबर से कनेक्टिविटी इसमें करते हैं। तो कहीं से भी आप कनेक्टिविटी ले सकते हैं, मेन सर्वर से आपकी कनेक्टिविटी आएगी और वो आपके बेस हब में जाएगी, पीसी में जाएगी, स्विच में जाएगी। तो फाइबर आपकी एक प्रकार से ईथरनेट कनेक्टिविटी है जो कि आप सर्वर के माध्यम से लेते हैं और वो आपकी कनेक्टिविटी आपके घरों में लैन के माध्यम से आती है, जो कि आपके स्विच और आपके राउटर से कनेक्ट होती है। उसके लिए एक डिवाइस आपको यूज़ करनी पड़ती है, इसको कहते हैं पॉन डिवाइस। उसमें आप इस प्रकार से डिवाइस आपकी होती है, उसमें आपकी फाइबर केबल लगेगी। उसके बाद इसको आप कनेक्ट कर सकते हैं किसी से भी, स्विच से भी, राउटर से भी डायरेक्ट और डायरेक्ट पीसी से भी लैन केबल के माध्यम से इसको आप कनेक्ट करा सकते हैं। तो इसके फ़ायदा क्या है, एफडीडीआई केबल के किस प्रकार से कार्य करती है, वो इसका इंपॉर्टेंट है। तो बात करते हैं एफडीडीआई के बारे में। तो एफडीडीआई का तात्पर्य फाइबर डिस्ट्रीब्यूशन डेटा इंटरफेस से है। या एक स्पेसिफिकेशन है जो फाइबर ऑप्टिक मीडिया का उपयोग करने वाले 100 Mbps के टोकन रिंग को डिस्क्राइब करता है। एफडीडीआई को I triple E आठ सौ दो पॉइंट पाँच स्टैंडर्ड में सिमिलर माना जाता है। F D F D D I को ए एन एस I यानी कि द्वारा सन 1986 में तैयार किया गया था। तो सिंपल सी लैंग्वेज है, बहुत सिंपल सा समझ लें। एफडीडीआई को 100 Mbps की स्पीड से में 200 किलोमीटर के अंदर 100 स्टेशन पर रन किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं क्या फ़ायदा है आपका एफडीडीआई को रन करने का। 100 एमबीपी की आपकी स्पीड है, वो 200 किलोमीटर के अंदर 100 स्टेशनों पर भेजी जा सकती है। एफडीडीआई नेटवर्क के द्वारा इंटरनेट में 10 एमबीपीएस के टोकन रिंग में 4 एमबीपीएस को सपोर्ट करता है, यानी कि 10 एमबीपीएस की अगर आप स्पीड लेंगे तो वो 4 एमबीपीएस की स्पीड आपको प्रदान करेगा। और एफडीडीआई नेटवर्क में दो नोड बीच की दूरी में एक किलोमीटर से कम होनी चाहिए। तो दो नोड्स आपके जो कनेक्टिविटी है उसका एक किलोमीटर दूरी से कम होनी चाहिए तो आपकी ये वर्क करती है। उसके बाद है यूज़ ऑफ एफडीडीआई यानी कि फाइबर डिस्ट्रीब्यूशन के आपके उपयोग क्या है। तो हाई बैंडविड्थ यानी कि एफडीडीआई नेटवर्क की बैंडविड्थ दो सौ पचास जी बी तक होती है आपकी। तो हाई हाई बैंडविड्थ आपकी कितनी एफडीडीआई की दो सौ पचास जी बी तक की स्पीड ये ले सकता है। हाई सिक्योरिटी इसमें क्या है आपकी फाइबर में, हाई सिक्योरिटी एफडीडीआई नेटवर्क में फाइबर ऑप्टिकल केबल के कारण इसकी सिक्योरिटी काफ़ी स्ट्रांग होती है। नेक्स्ट है इसमें केबल डिस्टेंस। एफडीडीआई नेटवर्क में सिग्नल को 200 किलोमीटर तक ट्रांसमिट किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी इसके फ़ायदे हैं। इसमें आपको स्पीड मिलती है, सिक्योरिटी स्ट्रांग मिलती है और उसके बाद आपको मिलता है इसमें दूरी मिलती है 200 किलोमीटर की, तो जिसलिए आपका ये फाइबर डिस्ट्रीब्यूशन केबल आपकी यूज़ की जाती है। तो एफडीडीआई का मुख्यतः उपयोग किया जाता है नेटवर्क में हाई स्पीड बैकबोन बनाने के लिए। तो ये इसका मेन सारांश है। तो इतनी थी आपके एफडीडीआई की। आगे देखते हैं इसमें क्या है। तो इसके डिसएडवांटेज क्या है आपके एफडीडीआई के। तो एफडीडीआई को नेटवर्क का कॉम्प्लेक्स टोपोलॉजी कहा जाता है क्योंकि इस प्रकार के नेटवर्क में इंस्टॉलेशन और मेंटेनेंस में बहुत अधिक टेक्निकल स्किल की आवश्यकता होती है। तो ये जरूर जानें। जब आप एफडीडीआई का कनेक्शन लेते हैं यानी कि फाइबर का कनेक्शन लेते हैं तो आपको एक मशीन आती है, डिवाइस आती है, उसको मैं दिखा दूंगा वीडियो में। वो काफ़ी बड़ी आपकी मशीन होती है, उसको स्लाइसिंग वगैरह करा जाता है। आपके जो आ, आपकी फाइबर की केबल होती है, ब्लैक कलर की आपने देखी होगी डिस्क की केबल इस प्रकार से, उसमें कोर होते हैं, पतले पतले तार होते हैं, उसको स्लाइसिंग करके अटैच किया जाता है। अगर आपको उसमें आपका फ़ायदा क्या है, वो तार आपका वेस्ट नहीं होता है। आपको मान लीजिए आपको यहाँ से अलग कनेक्शन देना है, कनेक्शन यहाँ देना है, तो आप वहाँ पे उसको काट के और इस मशीन के माध्यम से, स्लाइसिंग मशीन होती है जो कि काफ़ी महँगी आती है, उसको आप मशीन के माध्यम से जोड़ देते हैं स्लाइसिंग से, हॉट उसको मशीन होती है, वो तार दोनों जुड़ जाएंगे। अब यहाँ पे कनेक्शन दे सकते हैं, फिर यहाँ से काट के आप यहाँ कनेक्शन दे सकते हैं। तो उसमें चार आपकी आठ कोर होती हैं, वो आपकी जितने जितने कनेक्शन चाहिए वो उतने आप काट के जोड़ सकते हैं। तो ये आपके फ़ायदा होती है, लेकिन उसके लिए आपको मशीन चलाने आनी चाहिए और टेक्निकल स्किल की आपकी आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ डी डी I बहुत ही महंगी टेक्नोलॉजी है क्योंकि इसमें फाइबर ऑप्टिकल के साथ कनेक्टर और अडेप्टर का उपयोग किया जाता है जो काफ़ी महंगे होते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इसके साथ खाली आप खाली तार लगा देंगे तो काम नहीं चलेगा, इसके साथ आपको अलग डिवाइसेस लगानी पड़ेंगे, बॉक्स लगाने पड़ेंगे, शटर लगाने पड़ेंगे, जिससे कि वो सुरक्षित रहे, उसकी कनेक्टिविटी ना टूटे, और पैच केबल लगानी पड़ती है इसमें। तो काफ़ी चीज़ें उसके साथ अटैच होती हैं। और जो आपकी लैन वायर होती है सिंपल सी कैट फाइव कैट सिक्स, उसमें आपके सिंपल से तार लगा के एक कनेक्टर लगा के आर जे फोर्टी फाइव का और आपको कंप्यूटर के माध्यम से कनेक्ट कर देते हैं। वो चीज़ इसमें नहीं होती है। इसकी कनेक्टिविटी पूरी अलग है, इसकी मशीनें अलग है, डिवाइस अलग है, जिसके कारण ये आपकी महंगी पड़ती है। बाकी एडवांटेज बहुत है, इसको हाई स्पीड के लिए यूज़ किया जाता है। तो इतना आपको इसमें बताना था। तो ये था आपका फायरवॉल एफ डी डी I simple सा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये आपका डायग्राम है फाइबर फायरवॉल का, इस प्रकार से कनेक्टिविटी आपकी चलती है। आगे बढ़ते हैं, तो आगे हमारे पास क्वेश्चन है व्हाट इज़ एस एस एल, यानी कि secure socket layer. Most important question है। आपने देखा होगा जब भी वेबसाइट ओपन करते होंगे, मैं आपको डायग्राम पर दिखा देता हूँ फिर बात करते हैं। तो आप कभी भी वेबसाइट ओपन करेंगे तो Google dot com, Facebook dot com, जो भी रजिस्टर्ड साइट होंगी जिनको सर्टिफिकेट जिन्होंने लगाया होगा अपने डोमेन में, तो वहाँ पे आप देखे होंगे सबसे पहले, काफ़ी दिन पहले अगर आप देखे होंगे दस साल पहले, तो यहाँ पे एस नहीं लिख के आता था, जो कि अभी गूगल ने, गूगल के आप ऑल ओवर वर्ल्ड में यूज़ होता है सिक्योर सॉकेट लेयर। तो आप देखे होंगे Facebook dot com, Google dot com के आगे एच टी टी पी और एस लिखा रहता है। तो एस का मतलब है सिक्योर, सिंपल सा मतलब है। एस का मतलब है सिक्योर। आपके वेबसाइट को, आपके डोमेन नेम को एक सर्टिफिकेट प्रदान कर दिया जाता है, जिससे कि आपका जो मान लीजिए आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन वगैरह करवाते हैं अपनी वेबसाइट पे, लेन देन यानी कि ई कॉमर्स की वेबसाइट है, कोई शॉपिंग करता है आपकी वेबसाइट से, जैसे कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट ये जो वेबसाइट है, तो वो आपको अगर आप सर्टिफिकेट ले लेते हैं एस एस एल का, तो आपको वो उस कंपनी से अटैच हो जाता है और आपको सिक्योरिटी प्रदान करता है। आपको कोई हैक नहीं कर पाएगा आपकी वेबसाइट पे। अगर कोई भी आप ट्रांजेक्शन कर रहे होंगे तो वो आपको सिक्योरिटी प्रदान करता है। तो वही आपका एस एस एल होता है, इसको कहते हैं सिक्योर सॉकेट लेयर, जो कि वेबसाइट जब आप सर्टिफिकेट लगा देते हैं परचेज करके, तो वहाँ पे आपको आपके डोमेन के साथ एच टी टी पी एस आपका अटैच हो जाता है। अगर ऐसे परचेज करते हैं तो आपका कभी भी आप देखेंगे एच टी टी पी एस नहीं आपका लिखा होगा। तो क्या होता है इसको देखते हैं।
तो एसएसएल क्या होता है? SSL stand for secure socket layer. Web client एवं वेब सर्वर के बीच सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए सिक्योर सॉकेट लेयर सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली टेक्नोलॉजी है। हम सभी जो भी ऑनलाइन मेल और बैंकिंग का यूज़ करते हैं, जानते हैं कि ऑनलाइन बैंकिंग एवं मेल वाली सभी वेबसाइट सिक्योर कनेक्शन एवं कम्युनिकेशन के लिए HTTPS protocol का यूज़ करती हैं। तो आपने देखा होगा कुछ नहीं, कोई बैंक की वेबसाइट है, मैंने आपको बताया जब भी आप ट्रांजेक्शन करेंगे कोई भी ऑनलाइन बैंकिंग या शॉपिंग वगैरह, उसके आगे आप देखेंगे वेबसाइट ग्रीन हो जाता है वो और वहाँ पे HTTPS लिखा रहता है, जबकि बहुत सारी वेबसाइट केवल HTTP protocol का यूज़ करती हैं। इन इन सिंपल वर्ड्स में HTTP protocol web server and client के बीच स्टैंडर्ड कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है, जबकि HTTPS आपका है वो सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो सिंपल सा है, HTTP आपका जो वो सिंपल सा सर्वर और वेब क्लाइंट के बीच स्टैंडर्ड कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है, और S लगा देते तो आपका वो जो वेबसाइट है, डोमेन है, वो सिक्योर हो गया। अब आपको उसमें कोई भी ट्रांजेक्शन करते तो आपको ये दिक्कत नहीं हो कि आपका वो हैक हो जाएगा। आगे चलते हैं। एसएसएल वेब सर्वर एक क्लाइंट के बीच ट्रांसमिट होने वाले डेटा को इनक्रिप्ट करता है, जिससे कि कोई थर्ड पार्टी डेटा को हैक या रीड ना कर सके। तो मैंने आपको बताया वो जब आप सिक्योर कनेक्शन ले लेते हैं तो आपको कोई कोई हैक नहीं कर सकता, आपकी कोई वेबसाइट को रीड नहीं कर सकता कि किस प्रकार से ये हैंडल हो रही है। इस ट्रांस ट्रांसमिट होने वाले डेटा को केवल वेब सर्वर या फिर क्लाइंट ही रिकॉग्नाइज कर सकता है और रीड कर सकता है। तो जो उसका एडमिन होगा वेबसाइट का, एडमिनिस्ट्रेटर होगा जिसने वेबसाइट पब्लिश की होगी, वही उसको हैंडल और रीड कर सकता है। जब भी आप किसी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो वेबसाइट के पहले आप देखते होंगे HTTPS include करता है, जो कि वेबसाइट को सिक्योर बनाता है। ये वेबसाइट आपकी ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई करता है और आपको SSL certificate use करने का सुविधा देता है। तो सिंपल से इसमें आपको लिखना है, मैंने आपको बता दिया है। तो HTTPS को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, तो HTTPS को सिक्योर सॉकेट लेयर के हेल्प से इंप्लीमेंट करते हैं। किसी भी वेबसाइट पर HTTPS implement करने के लिए SSL certificate को परचेज किया जाता है। तो जैसे मान लीजिए आपने GoDaddy या किसी से भी आपने परचेज किया, तो वहाँ पे जब आप परचेज करने जाएंगे डोमेन के बाद, डोमेन तो आपको सौ डेढ़ सौ मिल जाता है एक साल के लिए। उसके बाद आपको वहाँ पे सिक्योर सर्टिफिकेट लेयर खरीदना पड़ता है, जो कि जब आपको कोई भी ट्रांजेक्शन करना है या सिंपल सी वेबसाइट बना रहे हैं तो उसके लिए आपको हेल्प की जरूरत नहीं है इसकी। जब आप कोई ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, ऑनलाइन शॉपिंग आपकी वेबसाइट पे हो रही है, ट्रांजेक्शन हो रहा है, पैसों का लेन देन हो रहा है, तो आपको वहाँ पे सिक्योरिटी की जरूरत होती है, तब वहाँ पे आप एसएसएल सर्टिफिकेट को परचेज करते हैं। सिक्योर सॉकेट लेयर कहा जाता है। और ट्रांजेक्शन के secure socket layer online transaction के टाइम ट्रांसमिट होने वाले सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को इनक्रिप्ट करता है।
हर एक secure socket layer certificate owner की यूनिक एवं ऑथेंटिसिटी इंफॉर्मेशन सेव करने को रखता है। एक सर्टिफिकेट अथॉरिटी सर्टिफिकेट ओनर की आइडेंटिटी को वेरीफाई करता है। यानी कि मान लीजिए आप पर ये सर्वर लगाया और कोई भी पब्लिक में यहाँ पे परचेज कर रहा है इसी वेबसाइट से जाके, तो वो अपने जो डेबिट कार्ड नंबर, बैंक की डिटेल सब उसमें परचेज करने के लिए डाल रहा है, ओटीपी डाल रहा है, तो वो जो सर्टिफिकेट है सिक्योर सॉकेट लेयर वो आपके सारे डिटेलों को सिक्योर करता है, वो आपको लीक नहीं होने देता है। तो आज हम लोग बात करेंगे O LEVEL का जो हमारा क्लासेस चल रही थी, इसमें बात करेंगे what is ISDN क्या है, यहाँ पे आईआरसी क्या है यानी कि इंटरनेट रिले चैट जिसको बोलते हैं, और बात करेंगे MIME की जिसका फुल फॉर्म है मल्टीमीडिया इंटरनेट मेल एक्सटेंशन। तो इन तीन टॉपिक की बात करेंगे, तीनों आपके आईसीटी और आपके इंटरनेट में काफ़ी ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है, हर बार आपको देखने को मिलते हैं। तो इसके बारे में हिंदी में डिस्कशन करेंगे और इसके जो इंग्लिश के नोट्स हैं वो सारे वेबसाइट पर पब्लिश की जाएंगे, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके इंग्लिश के नोट्स प्राप्त कर सकते हैं पीडीएफ के माध्यम से, और हिंदी के नोट्स यहाँ पे आपको समझाए जाएंगे जिससे कि आपको दोबारा रटने की जरूरत ना पड़े। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से हैं और डायग्राम भी आपको दिखा देंगे जिससे कि सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो सबसे पहले आईएसडीएन की बात करते हैं। आईएसडीएन आपका होता क्या है, तो डायग्राम आप देखें, पहले डायग्राम के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करते हैं। तो आईएसडीएन आपका एक डिजिटल नेटवर्क है, जैसे कि आप कह सकते हैं इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क, जैसे कि नाम से ही है आईएसडीएन, आईएसडीएन इस प्रकार से है। तो आई का मतलब इंटी-, इंटीग्रेटेड, एस का सर्विस, डी से डिजिटल और एन से नेटवर्क। तो इसका ये फुल फॉर्म हो गया, जो कि आपको एक लाइन में लिखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये आपका डिजिटल नेटवर्क है जो कि आपका डेटा को ट्रांसफ़र करता है, जैसे कि आपकी ऑडियो हो गई, वीडियो हो गई, टेक्स्ट फाइल हो गई, कोई भी फाइल हो गई, उसको आपका ट्रांसफ़र करता है लैन के माध्यम से, वैन के माध्यम से, और काफ़ी अच्छी मात्रा में और काफ़ी अच्छी स्पीड में आपका ये डेटा को ट्रांसफ़र कराता है। किसके माध्यम से? आपके कंप्यूटर पे सीडी का डेटा हो या कोई सर्वर हो, फैक्स का मेलिंग करना है आपको, या किसी भी तरह का डेटा होगा, किसी भी टाइप की डिवाइस होगी, उसमें ये आपका डेटा को ट्रांसफ़र कर सकता है। तो ये आपका बेसिकली वर्क करता है, इस प्रकार से डेटा को ट्रांसफ़र करता है किसी भी माध्यम से हाई स्पीड में, और आपका ये ऑडियो वीडियो सभी प्रकार की फाइलों को आपका ये सेंड कर सकता है। तो चलिए देखते हैं इसकी थ्योरी किस प्रकार से है, क्या इसका मतलब है बेसिकली। तो आईएसडीएन समकालीन डिजिटल संचरण के संचार के मानकों का एक सेट होता है। इसकी प्रमुख विशेषता यह है कि यह बातचीत और डेटा को उसी तर्ज पर एकीकृत करता है, लेकिन इसके साथ कुछ ऐसी सुविधाओं को भी शामिल करता है जो पारंपरिक टेलीफोन सिस्टम में उपलब्ध नहीं है। आईएसडीएन का परिपथ है आपका टेलीफोन नेटवर्क सिस्टम है, जो पैकेट स्विच नेटवर्क में भी एक्सेस प्रदान करता है। आईएसडीएन को विशेष प्रोटोकॉल जैसे zero point nine three one system से आईएसडीएन ओएसआई मॉडल के संदर्भ में नेटवर्क डेटा लिंक और भौतिक परतों के रूप में कार्यरत करता है। इसके साथ यूज़ किए गए गलत नहीं समझना चाहिए इसको। और इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ISDN personal desktop video conferencing system और समूह कक्ष वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के बीच एक साथ ऑडियो वीडियो के साथ पाठ संचरण प्रदान करता है। थोड़ा सा इसी लैंग्वेज में है, तो इसमें आप किसी भी प्रकार का डेटा हो, ऑडियो वीडियो हो, टेक्स्ट हो, सभी सभी डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आगे देखते हैं, तो यहाँ पे आपका इंग्लिश भी लिखा हुआ है, इसको भी आप देख सकते हैं, मैं आपको हिंदी में समझा दे रहा हूँ। तो ISDN आपका जो है USA, Canada, Japan, France, Germany, Greek and India में ज़्यादा फेमस माना जाता है, जो कि महानगरों में अधिकतर वर्क करता है। यह एक प्रकार की सेवा है जो ब्रॉडकास्टिंग इंडस्ट्री में ज़्यादा इस्तेमाल होती है। इसका एक कोड भी होता है जिस पर यह काम करता है। अब इन इंडिया जैसे मेट्रो की आपके हो गई, तो टेलीफोन निगम लिमिटेड जो दिल्ली, मुंबई महानगर और भारत संचार निगम लिमिटेड जो राज्य स्वाभाविक वाला सबसे बड़ा संचार प्रदान करता है देश भर में। ISDN BIM आपका BIR है आपका और PIR दोनों सेवाएं प्रदान करता है। आगे टाइप्स ऑफ इंटीग्रेटेड सर्विस में किस प्रकार की हो गई, तो बेसिक रेट आपके हैं BIR sixty four K P B से दो चैनल और एक डी चैनल जानकारी को ट्रांसमिटेड करता है। और प्राइमरी रेट इंटरफेस दूसरा चैनल आपका जो जो कि twenty three B channel and one D channel पे संचालित होता है। तो इतनी थी थ्योरी इसकी। थोड़ा और आप लिख सकते हैं, अगर आप इंग्लिश में देखेंगे इस थ्योरी तो काफ़ी लंबी मिलेगी, तो इंग्लिश में पूरा आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर सकते हैं, या फिर जो मैंने आपको बताया इतना भी आप लिख सकते हैं। तो सिंपल सी थ्योरी है, आपको इंटीग्रेटेड डिजिटल नेटवर्क है आपका, जो कि टेलीफोन और आपका इंटरनेट के माध्यम से कनेक्ट होता है, जो कि हाई डेटा स्पीड आपको प्रोवाइड करता है, और आप इसमें ट्रांसफर डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं वीडियो, ऑडियो और किसी भी फाइल फॉर्मेट के रूप में, और काफ़ी लैन माध्यम से कनेक्शन हो या फिर वाइड एरिया माध्यम से कनेक्शन हो। आगे देखते हैं, आगे जो हमारा क्वेश्चन है वो है मल्टीमीडिया इंटरनेट मेल एक्सटेंशन। इसके बारे में देखते हैं क्या होता है MIM। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है ये भी। तो बेसिकली आपका मल्टीमीडिया इंटरनेट मेल एक्सटेंशन क्या है आपका, ये भी आपके पहले जो आपके जो सर्विस चलती थी ईमेल की, उसमें आपके ऑडियो वीडियो फाइलें नहीं सेंड होती थी, जो कि अभी MIME चल रहा है इस समय लेटेस्ट में, जिसको कि मल्टीमीडिया इंटरनेट मेल एक्सटेंशन कहते हैं। इसके माध्यम से आप मल्टीमीडिया फाइलों को ईमेल के माध्यम से सेंड कर सकते हैं, जो कि ऑडियो हो सकती है, वीडियो हो सकती है, कोई भी फॉर्मेट में हो आप उसको सेंड कर सकते हैं। तो वही आपका यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया है, इसको इंक्रिप्ट डिक्रिप्ट करके सेंडर रिसीवर, तो इस प्रकार से आगे देखते हैं। तो इस प्रोटोकॉल का प्रयोग मल्टीमीडिया फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया ईमेल के माध्यम से जो भी मल्टीमीडिया डेटा को भेजा जाता है वो एम I M E के द्वारा भेजा जाता है। एम आई का पूर्ण रूप है आपका multi purpose internet mail extension, तो ये जरूर ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है। माइम ऐसा प्रोटोकॉल है जो असमान अक्षर समूहों यानी करेक्टर सेट वाले भाषाओं में टेक्स्ट का विनिमय इंटरचेंज करता है और साथ ही कई भिन्न कंप्यूटर प्रणालियों के मध्य मल्टीमीडिया ईमेल को भी स्थानांतरित यानी इंटरनेट इंटरचेंजेस करता है।
माइम प्रयोक्ता को निम्नलिखित सुविधाओं के साथ ईमेल संदेशों को बनाए तथा पढ़ने की सुविधा प्रदान करता है। तो सिंपल सा है आपका M I M E, basically आपका इंटरचेंज का काम करता है, आपकी ऑडियो वीडियो फाइलों को कन्वर्ट करके आपके ईमेल के माध्यम से सेंडिंग करने का काम आपका करता है। आगे देखते हैं इसमें, तो एम I M E सन 1991 में नेथन बोरस्टन के द्वारा बनाया गया था, जो कि आज भी आपको इंटरनेट के माध्यम से देखने को मिलता है। तो ईमेल के में साधारण टेक्स्ट के बजाय फॉर्मेट टेक्स्ट व फोटो ऑडियो वीडियो आप इसके माध्यम से सेंड कर सकते हैं। एस की के अतिरिक्त अरबी कंजी के सामूहिक अक्षर जो है करेक्टर सेट होते हैं। विशेष चिन्हों पर आधारित समूह टेक्स्ट जैसे गणित होकर ग्राफिक्स, इमेज, ऑडियो फाइल तथा ध्वनि फाइल जो भी आपकी हैं, बाइनरी फाइल, कंप्रेस फाइल जैसे आर ए आर तथा जिप फाइल, नॉन टेक्सचुअल संदेश यानी कि विषय विषय वस्तुओं के कई पूर्ण परिभाषित जैसे जी I F फाइलों को सपोर्ट करने में अतिरिक्त यूज़र को उन्हें उनके द्वारा संदेश प्रवाहित, यानी कि इसमें कहने का मतलब है सिंपल सा, इसके माध्यम से आप किसी भी प्रकार की फाइल हो, आपकी ऑडियो फाइल हो, वीडियो फाइल हो, कोई भी टेक्स्ट फाइल हो, आपकी कोई फॉर्मेट की पीडीएफ हो आपकी, या आर ए आर फाइल हो, जिप फाइल हो, compress P N G, G I F, किसी भी प्रकार की फाइल हो, आप ईमेल के माध्यम से दूसरे से को सेंड कर सकते हैं। आप किसी भी फाइल के फॉर्मेट हो, आप उसको आर ए आर में कन्वर्ट कर लें, जिप में कन्वर्ट कर लें। उसके बाद आप ईमेल पे जाके मल्टीमीडिया एक्सटेंशन का आपको ऑप्शन मिलेगा अटैचमेंट का, वहाँ से आप उसको अटैच करके आसानी से सेंड कर सकते हैं। तो इस, इस इसके आविष्कार से आप किसी प्रकार के टेक्स्ट को, फॉर्मेट को, ऑडियो वीडियो को आप सेंड कर सकते हैं। तो ये आपका बेसिकली है मल्टीमीडिया इंटरनेट मेल एक्सटेंशन। आगे देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास क्या है। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है आपका इंटरनेट चैटिंग, यानी कि आईआरसी जिसको बोलते हैं, इंटरनेट रिले चैट। यहाँ पे लिखा हुआ है इंटरनेशनल रिले चैट, इंटरनेट कह सकते हैं, आईआरसी इसको बोलते हैं। इसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो बेसिकली आईआरसी आपका होता क्या है, जो कि आप देखते हैं नेटवर्किंग एक तरह से, जिसको आप ऑनलाइन इंटरनेट पर चैटिंग वगैरह करते हैं, फेसबुक हो गया या अदर कोई सोशल नेटवर्किंग आपकी है, वो सारी इसी पे काम करती है। इसके माध्यम से आप वीडियो कॉलिंग, ऑडियो मैसेज और जो कि व्हाट्सएप पे आप यूज़ करते हैं, टेक्स्ट मैसेज जो कि आप फेसबुक और व्हाट्सएप मैसेंजर सब पे यूज़ करते हैं, तो उस पर ही आपका कार्य करता है। तो किस प्रकार से कार्य करता है, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन के माध्यम से देख सकते हैं, आईआरसी का जो आर्किटेक्चर है वो किस प्रकार से कार्य करता है। मान लीजिए आपके सिटी में एक क्लाइंट लगा हुआ है यहाँ पे, तो ये सर्वर लगा हुआ है ए नाम से, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ए नाम से सर्वर लगा हुआ है। बाकी इसके बारे में लिखा गया ए बी सी डी नोड जो सर्वर आपके लगे हुए हैं, तो ए सर्वर में एक क्लाइंट यहाँ पे जुड़ा हुआ, एक क्लाइंट यहाँ जुड़ा हुआ, इस प्रकार से। उसके बाद एक कनेक्शन यहाँ पर देखिए बी सर्वर लगाया गया है दूसरे सिटी में, तो इससे इस सर्वर से इतने लोग कनेक्ट हो गए। उसके बाद उसी प्रकार से हर एक सिटी में एक सर्वर लगाते हैं, तो उसमें आपके क्लाइंट जो है आपके कनेक्टेड होते रहते हैं।
और इसी को आपका इंटरनेट रिले चैट कहते हैं। जैसे कि फेसबुक का आपका सर्वर एक दिल्ली में लग गया तो वहाँ से आप कनेक्शन ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सारा दिए गए हैं, जो क्लाइंट्स हैं आपके वो वन टू थ्री फोर हैं और server and server to server आपके जो कनेक्शन है वो ब्लू एंड रेड है। तो ये सर्वर टू सर्वर आपके कनेक्ट किए गए हैं और उसके बाद इसी सर्वर के माध्यम से आपके मोबाइल में जो इंटरनेट से कनेक्शन जा रहा है, फेसबुक चला रहा है, व्हाट्सएप चला रहा है, वो इन्हीं इन्हीं सर्वर के माध्यम से आपको कनेक्टिविटी मिल रहा है। तो किस प्रकार से काम करता है इसके बारे में देखते हैं। तो चैटिंग यानी कि इंटरनेट के माध्यम से एक दूसरे को संवाद यानी कम्युनिकेशन करने की प्रक्रिया कहा जाता है। यानी कि इंटरनेट पर जो आप संवाद करते हैं, बात करते हैं, कॉलिंग करते हैं, वीडियो करते हैं, उसी को इंटरनेट रिले चैट कहा जाता है। इसमें दो या अधिक यूज़र एक साथ इंटरनेट के माध्यम से टेक्स्ट, ध्वनि या वीडियो के रूप में एक दूसरे से बात कर सकते हैं। तो जैसे कि आप डेली यूज़ करते हैं वीडियो कॉलिंग, ऑडियो कॉलिंग, उसी को आपको कहते हैं इंटरनेट रिले चैट। वर्तमान चैटिंग व न सिर्फ टेक्स्ट के द्वारा होती है बल्कि video video chat, voice chat से भी आप इसमें कॉलिंग और ऑडियो में मैसेज भेज सकते हैं। इसे ही रिले चैट कहा जाता है। तो यही आपका रिले चैट होता है कि आप ऑडियो वीडियो फाइल जो सेंड करते हैं डेली व्हाट्सएप फेसबुक पे, और तो वही आपका ये काम करता है। आगे देखते हैं तो काफ़ी थोड़ा लंबा टॉपिक है, ये आपको तीन या पाँच नंबर में देखने को मिलता है। आईआरसी एक सिस्टम है जिसमें टेक्स्ट के माध्यम से मैसेज को ट्रांसफ़र करने की सुविधा प्रदान होती है। आईआरसी नेटवर्किंग के क्लाइंट सर्वर मॉडल पर आधारित होती है, जिसमें आईआरसी एक क्लाइंट प्रोग्राम की तरह कार्य करता है। ये क्लाइंट दूसरे क्लाइंट को मैसेज को ट्रांसफ़र करने के समर्थ होते हैं। उसके बाद आपका क्लाइंट सॉफ्टवेयर सभी ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ उपस्थित रहते हैं जो कि इंटरनेट एक्सेस प्रदान करता है। आईआरसी नेटवर्क में बहुत सारे आईआरसी सर्वर एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, जैसे कि आपको डायग्राम में दिखाया गया था। प्रत्येक आईआरसी यूज़र आपका एक यूनिक नेम प्रदान करता है, जो जब एक यूज़र दूसरे यूज़र से बात करना चाहता है तो वो आई जेएसपी के कंप्यूटर से यानी कि आईएसपी के कंप्यूटर से जुड़ता है तथा उपलब्ध आपका जो है आईआरसी सॉफ्टवेयर से जुड़ जाता है और अपनी बातचीत कंप्यूटर के माध्यम से शुरू कर देता है। तो ये सर्वर आपका लगा हो, जैसे कि मैं डायग्राम में आपको दिखाया, ये सर्वर आपका लगा, ये सर्वर से कनेक्ट हो गया और इसके फिर आप इसके इसके माध्यम से जो भी क्लाइंट लगे हुए हैं, क्लाइंट जुड़े हुए हैं सर्वर से, वो फिर कोई भी ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में कनेक्टिविटी या बातचीत अपनी कर सकते हैं। जैसे कि Yahoo dot com I R C का बहुत ही प्रचलित वेबसाइट है, तो लिख सकते हैं उदाहरण के रूप में। उसके बाद इसमें किस प्रकार की चैटिंग वगैरह करते हैं, टेक्स्ट हो गई, वीडियो हो गई और एक जो लास्ट टॉपिक होगा वीडियो चैट हो गई यहाँ पे, तो वीडियो वॉइस चैट है। तो टेक्स्ट माध्यम यह चैट सबसे प्रचलित है, जो पुराना माध्यम है। इसमें इस माध्यम से यूजर एक दूसरे को लिखित में कोई भी सूचना भेज सकते हैं, जैसे कि जैसे मैसेज और टेक्स्ट चैट।
नेक्स्ट हो गया इसमें वॉइस चैट है। यह चैट का आधुनिक रूप है। इसमें दो यूज़र आपस में एक दूसरे को ध्वनि के माध्यम से जुड़ सकते हैं। ध्वनि प्राप्त करने के लिए स्पीकर द्वारा लगा होना आवश्यक है और बाद में माइक्रोफोन का प्रयोग करके आप उसको ऑडियो भेज सकते हैं। यदि इंटरनेट की गति कम है तब आप आवाज़ रोक रोक कर आती है इसके माध्यम से। इसके बाद करने का जो आपका शुल्क है समय पर निर्भर नहीं होता है, बल्कि डेटा स्थानांतरण की मात्रा पर निर्भर करता है। तो इसमें आपकी फ्री होती है, बाकी आपका डेटा जितना होता है उस पर आप उसके उतने माध्यम से अपने वॉइस को सेंड कर सकते हैं। आगे चलते हैं, वीडियो चैट है यहाँ पे। तो इंटरनेट पर फेस टू फेस बातचीत या वीडियो चैट कहा जाता है, जिसे वेब कैम और अन्य अधिक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता पड़ती है। इसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी कहा जाता है। तो वीडियो चैट इसी को कहते हैं जो आपकी आईआरसी चैट होती है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं इसमें किस प्रकार से है। तो पूरी मैंने यहाँ पे थ्योरी लिखी हुई है, काफ़ी समय इसमें गया लिखने में, तो आप ही के लिए लिखी गई है जिससे कि आपको समझ में आए। तो मैं एक क्वेश्चन को समझ समझा दे रहा हूँ यहाँ पे क्या कहा गया। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे हमारा है, असेंबलर किसे कहते हैं, यानी कि व्हाट इज़ असेंबलर क्या है, वो भी हिंदी में मैंने लिख दिया है। तो असेंबलर यहाँ पे क्या है, तो असेंबलर बेसिकली आपकी एक तरह से भाषा है, आपकी कंप्यूटर की भाषा है। तो असेंबलर यहाँ पे समझा देते हैं आपको, असेंबलर ही आपकी भाषा है, असेंबली इसको कहते हैं। तो प्रोग्राम को नहीं समझता है कंप्यूटर बाइनरी संकेत अर्थात यानी कि जीरो और एक यानी कि मशीनी भाषा को ही समझता है। यानी कि जो कंप्यूटर आपका है वो आपका जीरो और वन पे कार्य करता है, यानी बाइनरी डिजिट होती हैं जीरो और दो उस पर ही आपका कार्य करता है और उन्हीं को वो समझता है, अदर कोई भाषा को वो नहीं समझता है। तो इसी को असेंबली लैंग्वेज में इसीलिए असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम में लिखे गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में ट्रांसलेट किया जाता है और इस काम को करता कौन है, प्रोग्रामिंग भाषा। अब तक जो अनुवाद किए गए हैं असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में ट्रांसलेट करते हैं उसी को असेंबलर कहते हैं। यानी कि जो भाषा अनुवाद यानी कि लैंग्वेज ट्रांसलेटर, एक सिंपल सी भाषा समझे तो थोड़ी सी टफ आपको लग रहा होगा। जो लैंग्वेज असेंबली भाषा को मशीन लैंग्वेज में बदलता है उसको हम लोग असेंबलर कहते हैं। यानी कि मशीनी ट्रांसलेट करते हैं असेंबली भाषा को मशीन मशीन लैंग्वेज में। सिंपल समझे, मशीन लैंग्वेज से असेंबली भाषा को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने को असेंबली कहते हैं। फिर से देख लेते हैं एक बार, जीरो क्या कहते हैं, असेंबली भाषा में प्रोग्राम को नहीं समझता है कंप्यूटर मात्र बाइनरी संकेत पर कार्य करता है, यानी जीरो वन डिजिट पे, यानी मशीन भाषा को नहीं समझता है। इसलिए असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम के लिए मशीनी भाषा का प्रयोग किया जाता है, जिसको कि ट्रांसलेट किया जाता है। किसमें ट्रांसलेट किया जाता है, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज ट्रांसलेट किया जाता है, इसको हम लोग कहते हैं असेंबलर। तो ये था सिंपल आपका असेंबलर।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगर नहीं समझ में आया तो बिल्कुल कमेंट करें, आपको फिर से समझा दिया जाएगा। बाकी हिंदी यही आपको लिखनी है, अगर आपको हिंदी में लिखना है तो हिंदी में इस प्रकार से लिख सकते हैं। ये आपके आईटी टूल्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। असल में असेंबलर कंप्यूटर का वह प्रोग्राम होता है जो असेंबली भाषा के लिए कोड किया जाता है, जैसे नोमेनिक कोड मशीन को मशीनी भाषा में यानी बाइनरी कोड में बदल देता है और कंप्यूटर को बाइनरी के बाइनरी के सिद्धांत पर चलता है और यह जीरो और वन की भाषा को समझता है। तो सिंपल सा है यहाँ पे। तो इतना था आपका असेंबलर का क्वेश्चन। असेंबलर क्वेश्चन आपका है तो आपको इतना आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं, कंपाइलर किसे कहते हैं? सेम वही चीज़ है, सिंपल सा है, थोड़ा सा अलग है। तो कंपाइलर क्या होता है आपको बता देते हैं। What is compiler? तो कंपाइलर प्रोग्राम के लिए दो तरह की भाषाएं होती हैं, यानी कि लो लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज। तो कंपाइलर जो आपका होता है वो दो तरह की लैंग्वेज आपका समझता है। उसमें आपकी दो कैटेगरी हैं, लो लेवल लैंग्वेज की और हाई लेवल लैंग्वेज की। ये भाषाएँ मशीन में स्वतंत्र होती हैं और किसी भी प्रकार पर कंप्यूटर पर कार्य कर सकती हैं। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कंप्यूटर लेवल मशीनी भाषा को समझता है और मशीन भाषा में प्रोग्राम करना संभव नहीं है, इसलिए प्रोग्राम के लिए असेंबली भाषा का निर्माण किया जाता है, जो कि एक निम्न स्तर की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो कि लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसे मशीनी भाषा में बदलने के लिए आपको अनुवाद करने के साथ साथ एक प्रोग्राम बनाया जाता है जिसे असेंबलर कहा जाता है। तो इतना आपका है कंपाइलर में। आगे बढ़ते हैं। उच्च प्रकार की लैंग्वेज यानी कि हाई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जैसे कि basic, C, C plus plus, Java इत्यादि लैंग्वेज जो होती हैं आपकी हाई लेवल लैंग्वेज होती है। इस पर भी आपका क्वेश्चन आता है, हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है, लो लेवल लैंग्वेज क्या होती है, इस पर आपको अलग से वीडियो मिलेगी। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ कंपाइलर की। तो आदि आपकी जो होती हैं वो हाई लेवल लैंग्वेज होती है। मशीन भाषा में अनुवाद करने की ज़रूरत होती है ताकि कंप्यूटर उसे समझ सके। कंपाइलर को कंपाइलर वो प्रोग्राम होता है जो किसी उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को किसी मशीनी भाषा में बदलता है। तो सिंपल सा तरीका है। कंपाइलर आपका क्या होता है, जो कि हाई लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल कंपाइलर वो प्रोग्राम होता है जो किसी उच्च स्तर यानी कि हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन भाषा में बदलता है। तो कोई भी हाई लेवल लैंग्वेज होगी वो उसको मशीन लैंग्वेज में बदल देगा, जैसे कि आपकी सी, सी प्लस, जावा, इन, इन सभी लैंग्वेज को वो मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। वही आपका होता है कंपाइलर। तो ये हो गया आपका कंपाइलर। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा जैसे जावा, सी प्लस प्लस में प्रोग्राम को सोर्स कोड कहा जाता है। कंपाइलर इन सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कोड में बदलता है और ऑब्जेक्ट कोड बाइनरी कोड होते हैं जिन्हें बाइनरी जिन्हें कंप्यूटर समझ सकता है, या कहें तो कंपाइलर उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा यानी कि हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को लो लैंग्वेज में बदलने का काम करता है। तो सिंपल सा आपका यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, इंटरप्रेटर आपका क्या होता है, what is interpreter in Hindi. तो इंटरप्रेटर भी आपका जो उच्च स्तरीय लैंग्वेज है <clears throat> उन्हीं पे काम करता है, जैसे कि मशीनी भाषा में ट्रांसलेट करने का काम करता है। तो उच्च स्तरीय कंप्यूटरी भाषा जैसे कि जावा, सी प्लस प्लस, आपकी सी लैंग्वेज, बेसिक, कोबोल, इस प्रकार से। तो जावा में लिखे गए प्रोग्राम को सोर्स कोड कहा जाता है। इसे इंटरप्रेटर सोर्स कोड की पहली लाइन का अनुवाद करता है और यदि पहली लाइन में कोई गलती पाई जाती है तो उसे दर्शाता है, यानी एरर आपको देता है। और जब आप लाइन पूरी तरह से संशोधित नहीं कर पाते हैं तो ठीक नहीं हो नहीं हो सक नहीं हो पाती है आपकी। तो जब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं जब तक कि आपकी पूरी लाइन संशोधित नहीं हो जाती। तो जब तक आप देखेंगे आपने प्रोग्राम को रन किया होगा कभी भी सॉफ्टवेयर में, तो पहली लाइन में अगर आपको एरर आता है तो आप उसको कंट्रोल नाइन दबा के सक्सेसफुली एरर रन कराने की कोशिश करेंगे, कंपाइल कराने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो इंटरप्रेटर नहीं होगा क्योंकि आपके पहली लाइन में कहीं पे एरर आपकी आ चुकी होती है जिससे कि वो आगे नहीं बढ़ता है। तो जब तक आप उसको सही नहीं करेंगे, आपके एरर कहाँ पे आ रही है आपको फिक्स नहीं करेंगे, तब तक वो आपका इंटरप्रेटर आगे नहीं बढ़ेगा। तो इसी प्रकार से यहाँ पे कहा गया जब तक दूसरी लाइन में आगे नहीं बढ़ता है जब तक आप इंटरप्रेटर को लाइन ठीक नहीं कर देते। तो इसके बाद है आपका, इसे आपको इंटरप्रेटर लाइन किसी प्रोग्राम को मशीनी भाषा में अनुवाद कर सकता है। आगे चलते हैं। यह हर प्रोग्राम को इस तरह से अनुवाद करता है। इस तरह से अनुवाद करने को कंपाइलर से अधिक समय लेता है और अपने सोर्स कोड को पूरी तरह से मशीनी कोड में नहीं बदलता है, इसलिए हर बार अनुवाद करते समय इस सोर्स कोड की ज़रूरत पड़ती है। मैंने आपको समझा दी है इंटरप्रेटर और आपका कंपाइलर और असेंबलर। तो मैंने सिंपल सिंपल लैंग्वेज में लिख दिया है, एक एक पेज का आंसर आपका इसमें तैयार हो जाता है। अगर आपको इसमें और ऐड करना है तो आप और ऐड कर सकते हैं इसमें आंसर, और इसके इंग्लिश वर्जन आपको मिल जाएगा। इंग्लिश में मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोग हिंदी में समझना ज़्यादा ज़रूरी है, तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया किस प्रकार से आपका होता है तीनों चीज़। तो आप क्वेश्चन स्क्रीन पर रीड करें, मैं आपको बिल्कुल समझा दूंगा क्या होता है एस तो सिंपल सी भाषा में बात करें तो एस का पहले सबसे पहले आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए, एस है क्या चीज़। तो एस एम का फुल फॉर्म सिंपल होता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये एक प्रकार का ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है जिसके माध्यम से आप ये कंप्यूटर से आप वर्ल्ड में या किसी भी दुनिया में, वर्ल्ड में या कहीं भी आप मेल अगर भेजना चाहते हैं तो आप मेल भेज सकते हैं सिंपल से माध्यम में। जैसे कि आप किसी भी कंपनी का मेल यूज़ करते हैं, जीमेल हो गया, याहू हो गया, या किसी का भी आप कंपनी का सर्वर यूज़ करके मेल भेजते हैं तो आप आसानी से सिंपल माध्यम से आप मेल को एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के माध्यम से। उसके लिए आपको किसका यूज़ करना पड़ता है, एस एम टी पी, उसे कहते हैं हम लोग सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो एस एम टी पी का फुल फॉर्म होता है simple mail transfer protocol. Simple दो लाइन में आपको समझा दिया, अगर इतना भी आप लिख देंगे तो भी आपको नंबर मिल जाएगा। इस प्रोटोकॉल का उपयोग इंटरनेट पर ईमेल भेजने और प्राप्त करने के लिए किया जाता है। एस एम टी पी माध्यम से ही हम इंटरनेट पर एक दूसरे से कंप्यूटर को मेल भेज सकते हैं। जब हम इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से मेल भेजते हैं तो वहाँ पर एस एम टी पी प्रोटोकॉल के माध्यम से ईमेल भेजा जाता है। जब तक ईमेल पर किसी कंप्यूटर में ईमेल प्राप्त कर करते हैं तो वही एस एम टी पी का काम, काम करता है, जो कि आपको ईमेल प्राप्त कराता है। तो आपने अप, अपने अपने सर्वर से अपनी ईमेल आईडी से मेल भेजा, वो दूसरी जगह पर रिसीव हो गया, तो ये काम आपका कौन करता है, एस एम टी पी करता है। और आप केवल यह ध्यान रखते हैं इंटरनेट पर सिंपल में ट्रांसफर प्रोटोकॉल का केवल ईमेल भेजने पर ही प्राप्त करना है। अब यहाँ पर देखते हैं कौन सी कंपनी आपको ये प्रोवाइड कराती है। तो सिंपल मेल प्रोटोकॉल का उपयोग ईमेल सर्विस देने वाली कंपनी कराती है एस एम टी पी के माध्यम से। एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर में मेल भेजा जाता है और इस माध्यम से कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में मेल किया जा सकता है और इंटरनेट पर मेल भेजते समय पर माध्यम करने का माध्यम प्राप्त कर सकता है। आशा करते हैं आपको एस एम टी तो सिंपल सी भाषा में एस एम टी पी का प्रयोग हम लोग एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर में ईमेल को भेजने का काम करते हैं। वो आपकी कोई भी कंपनी हो सकती है, किसी भी कंपनी के माध्यम से आप अपने सर्वर से किसी का सर्वर को मेल भेज सकते हैं। ये आपका एस एम टी पी होता है। तो इसका आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने वीडियो को आप रोक करके इसको नोट भी कर सकते हैं, बाकी इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, वहाँ से भी आप नोट कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमने इसमें लिया था, जो कि हमारा ई कॉमर्स। इसकी पीडीएफ पूरी तैयार है, इसको आप देखिए स्क्रीन पे, क्वेश्चन को समझे क्या लिखा गया। तो मैं आपको बता देता हूँ ई कॉमर्स आपका क्या होता है। तो ई कॉमर्स एक आप बेसिकली आपका ऑनलाइन शॉपिंग के माध्यम, जैसे कि आप लोग देखते हैं, इसमें कई तरह की कैटेगरी आती है आपके B C T, B C, B to C, B C C, इस प्रकार से कई तरह की कैटेगरी आती है, मैं आपको बता दूंगा अभी। और अलग अलग कंपनियां इससे अटैच होती हैं, अलग अलग तरह के माध्यम इसमें कनेक्ट होते हैं और कई तरह की प्रक्रियाओं से ये आपका ई कॉमर्स चलता है ऑनलाइन माध्यम से। तो इंटरनेट पर किसी प्रकार का सामान या खरीदना है आपको या बेचना है तो फिर इंटरनेट के व्यापार या लेन देन आपको करना होता है, उसको हम ई कॉमर्स कहते हैं। तो ई इंटरनेट पर किसी प्रकार के छोटे या बड़े व्यापार को किया जा सकता है। यदि आप अपने कंप्यूटर से इंटरनेट से किसी प्रकार का सामान खरीदना है, बेचना है या फिर किसी प्रकार का लेन देन किया जाता है तो उसे ई कॉमर्स के हिस्से में जोड़ दिया जाता है। आज के समय में ई कॉमर्स की वजह से इंटरनेट का यूज़ अधिक हो रहा है और आज से व्यापारी अपने छोटे छोटे व्यापार को ई कॉमर्स के माध्यम से जोड़ रहे हैं। तो ये किस प्रकार से काम करता है आपका, एक ऑनलाइन सर्वर है आपका, वहाँ से आपको डोमेन परचेस करना है और उस पर अपना एक site e commerce site run करानी है, उस पर अपने प्रोडक्ट डालने हैं और उस पर इनवॉइस वगैरह सारी जनरेट होती हैं आपकी, आपके ऑनलाइन पेमेंट का माध्यम होते हैं। उसके बाद आपके पास जब कोई आपका बायर होगा या कस्टमर होगा, वो अपने माध्यम से अपने मोबाइल पे या कंप्यूटर के माध्यम से उस पर जाके परचेस करेगा और आपके पास उसकी इनवॉइस आ जाएगी, डिटेल आ जाएगी और आप उसका जो भी उसने परचेस किया होगा वो आप उनको डिलीवर कर सकते हैं। तो ये आपका ई कॉमर्स पूरा सिस्टम इस प्रकार से होता है। तो ई कॉमर्स के आने से व्यापारी देश में घर बैठे अन्य देशों के व्यापार कर रहे हैं और लाभ कर रहे हैं। इंटरनेट पर बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहां पर ई कॉमर्स व्यापार कर सकते हैं। तो आपको इस प्लेटफॉर्म पर जाकर अपने व्यापार को रजिस्टर करना होता है और जैसे ही रजिस्टर करते हैं तो आप ई कॉमर्स व्यापार से जुड़ जाते हैं। तो ई कॉमर्स से कमाने से लाभ कमाने के योग बन जाते हैं।
तो ई कॉमर्स शुरुआत आपकी कब हुई थी? 1960 से 1970 में बीज मानी जाती है, लेकिन इसके बारे में कुछ लोगों का अलग अलग मत है। तो इतना आप इस, इस प्रकार लिख सकते हैं। ईडीआई यानी कि इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटर इंटरचेंज तकनीक के माध्यम से आप व्यापार संबंध में दस्तावेज या कागजों का लेन देन किया जाता था। इसी के माध्यम से व्यापार से संबंधित ऑर्डर, परचेज, इनवॉइस भेजा और प्राप्त किया जाता था। फिर कुछ समय बाद ई कॉमर्स का विकास हुआ और वेबसाइट इंटरनेट पर सामान बेचने का काम कर रही थी और वहीं ई कॉमर्स वेबसाइट का जन्म हुआ, जिसको कहते हैं ई कॉमर्स। सबसे पहली वेबसाइट जो थी आपकी Amazon dot com, eBay dot com ने इंटरनेट पर सामान बेचने का काम शुरू किया था और व्यापारी इस वेबसाइट से जुड़कर ई कॉमर्स व्यापार में जुड़ गए थे। तो पहली आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट शुरुआत जे ई एफ एफ बोन्स ने की थी। उन्होंने सन पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में अमेजॉन डॉट कॉम नाम की एक वेबसाइट की शुरुआत की थी और अमेजॉन डॉट कॉम एक पहली वेबसाइट थी जिसके इंटरनेट पर सामान बेचने का कार्य किया जाता था। बाद में सन सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में ई ईबे डॉट कॉम की भी शुरुआत हुई, जिस पर भी सामान बेचने का कार्य किया जाता था। इन दोनों के आने पर ई कॉमर्स काफ़ी विकसित हुआ और भारी मात्रा में ऑनलाइन सामान बेचने और खरीदने का कार्य इंटरनेट पर किया जाने लगा। तो सिंपल सा आपको इतना लिख देना है। अगर ई कॉमर्स के बारे में पूछा तो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको मैंने समझा दिया, इसमें बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है। तो आप देख लेते हैं ई कॉमर्स कितने प्रकार के होते हैं, ये भी आप लिख सकते हैं। Business to business e commerce, business to customer e commerce और डिजिटल मिडिल मैन ई कॉमर्स। तो इसमें कई तरह के कस्टमर और बिजनेस होते हैं आपके। तो सब लोग देख लेते हैं किस प्रकार से है, थोड़ा थोड़ा लिखा हुआ है इसमें। Business to business e commerce है आपके। तो business to business e commerce में कोई दो बड़े व्यापारी कंपनी आपस में प्रोडक्ट या सर्विस का फिर अन्य सेवाओं का आदान प्रदान करती है। और business to customer e commerce क्या होता है आपका? तो business to customer e commerce का अर्थ है कि इंटरनेट से ई कॉमर्स वेबसाइट से कुछ सामान या कोई सेवा प्राप्त करना। जब कोई व्यक्ति इंटरनेट से किसी वेबसाइट से कोई सामान खरीदता है या फिर अन्य सेवा खरीदता है तो वह प्रोसेस यानी कि बिजनेस टू बिजनेस कस्टमर के अंदर आती है। तो सिंपल सा आंसर इसका भी। उसके बाद आपका है digital middle man e commerce. तो इसमें आपका क्या है देख लेते हैं इसको भी। तो digital middle man e commerce के अंतर्गत इंटरनेट पर एक बड़ा सर्वर बनाया जाता है जिसके इसके अंदर हजारों व्यापारी व व्यापार करते हैं। इसके अंदर एक ऐसी वेबसाइट बनाई जाती है जिसके हर देश के व्यापारी अपने व्यापार को रजिस्टर्ड कर सकते हैं, जो कि डिजिटल मिडिल मैन है। जैसे कि बड़ी बड़ी साइन आपकी जो होती हैं, जो ऑल ओवर वर्ल्ड में एक ही चलती हैं, वो हर हर देश में उनकी सप्लाई होती है। इस पर आप घर बैठे सामान खरीद सकते हैं और किसी भी रुपए को पहुंचा सकते हैं और अपने ज़रूरत की चीज़ों का ऑर्डर कर सकते हैं। और देखा जाए तो ई कॉमर्स की वजह से आप हर व्यक्ति अपने पर्स के रुपए को लेकर नहीं घूमता है। तो ये भी चीज़ें आप लिख सकते हैं इसमें, जैसे कि मैंने लिख दिया इसको। और इंटरनेट के माध्यम से वे अपनी जैसे क्वेश्चन को लेंथ ही देने के लिए और जागरूक करने के लिए डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग का उपयोग हम लोग ज़्यादा करते हैं।
अब बात करते हैं ई कॉमर्स की वजह से होने वाले हानि क्या है। तो ई कॉमर्स की वजह से बहुत छोटे छोटे व्यापार काफ़ी प्रभावित हुए हैं, जिसके चलते वो व्यापारी ई कॉमर्स का लगातार विरोध करने पर चले। जैसे कि आपने देखा है जो लोग ठेले पर सामान बेचते हैं उस प्रकार से लोग ई कॉमर्स का उनसे उनको नुकसान होता है, लेकिन अब उन लोग भी अपना रजिस्टर्ड करवा के अपना सामान ई कॉमर्स के माध्यम से सेल कर सकते हैं। ई कॉमर्स में जब कोई ग्राहक सामान खरीदता है तो उसके आसपास आने जाने से ख़राब आ जाता है, जिसे उस सामान को वापस करने ग्राहक को काफ़ी समस्या में गुजरना पड़ता है। तो ये चीज़ें काफ़ी आपको इसमें ले सकती हैं। तो इसमें आप दो चार पॉइंट ले सकते हैं कि आपका प्रोडक्ट ख़राब आ गया, या आपको डुप्लीकेट प्रोडक्ट मिल गया, या आपका प्रोडक्ट जब आपको डिलीवर हुआ तो वो अच्छी क्वालिटी का नहीं था, उसका पैकेट नहीं सही था, पैकिंग नहीं सही थी। तो इस प्रकार से आप दो चार पॉइंट अपने आप से ऐड कर सकते हैं जो भी आपको देखने को मिलती है कमियाँ। तो यहाँ पे एक पूरा आंसर लिखा हुआ है, इसको देखें, आप स्क्रीन पर रीड करते रहें, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि बेसिकली होता क्या है और फिर मैं इसको भी आपको समझा दूंगा। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, what is a network bridge. आपका नेटवर्क ब्रिज क्या होता है? तो सिंपल सी बात से मैं आपको बता देते हैं, पहले आप स्क्रीन पर देखते रहें, मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। तो ब्रिज एक प्रकार की डिवाइस है आपकी, जो कि नेटवर्क डिवाइस है, जो कि आपकी मैक एड्रेस पे कार्य करती है, जो कि आपकी मैक एड्रेस किसी का भी हो सकता है, आपका मोबाइल का, आपके स्विच का, आपके राउटर्स का, आपके डिवाइस का, किसी का भी मैक एड्रेस हो सकता है। मैक एड्रेस पे वो कार्य करती है और एक तरह से पुल का कार्य करती है कि अगर पुल, मान लीजिए आप एक पुल है, उसके दो तरफ डिवाइसेस लगी हुई हैं, एक तरह से पुल का काम करती है, वो एक तरफ के डिवाइस को दूसरी तरफ जाने से रोकती है। एक तरह से ब्रिज, आप इसका नाम इसलिए रखा गया ब्रिज, ब्रिज यानी कि पुल की तरह, तो पुल के एग्जाम्पल के तौर पे आप इसको ले सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल डिवाइस है और दो डिवाइसों को कनेक्ट करने का कार्य करती है और दो डिवाइसों के बीच में कनेक्शन बनाने का कार्य करती है और रोकने का कार्य भी करती है। अगर एक कनेक्शन की डिवाइस दूसरे कनेक्शन में जाना चाहती है, दूसरे लाइन में जाना चाहती है, तो ये बीच में ब्रिज का काम करती है एक तरफ की लाइन को रोकने के लिए। तो बहुत ही सिंपल सी डिवाइस है और अब देखते हैं इसका क्या आंसर है। तो एक नेटवर्क ब्रिज सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर हो सकता है जो कि दो या दो से अधिक नेटवर्क को कनेक्ट करता है, जिससे कि वो आपस में कम्युनिकेट कर सकें। होम और स्मॉल नेटवर्क में दो सेपरेट कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं, जनरली ब्रिज यूज़ करते हैं, या ब्रिज उनको आपस में इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने में या नेटवर्क के कंप्यूटर्स को आपस में फाइल शेयर करने में हेल्प करता है। ब्रिज आपका जो है OSI layer model पे काम करता है, जो कि होती है डेटा लिंक लेयर 2। तो आपकी जो ब्रिज है वो आपकी OSI model layer data link layer पे 2 पे ऑपरेट की जाती है और बेसिकली जनरली आपकी मैक एड्रेस पे ये वर्क करती है, एक कनेक्शन से दूसरे कनेक्शन को रोकने का कार्य करती है, बीच में ब्रिज का कार्य करती है कि अगर आपको रोकना चाहते हैं कनेक्शन को तो एक कनेक्शन से दूसरी लाइन में कनेक्शन को ना भेजा जा सके। नेक्स्ट आगे इसमें तो ब्रिज आपको दिखाते हैं कनेक्शन किस प्रकार से होता है। तो ये आपकी जो है ये आपकी ब्रिज डिवाइस लगी हुई है इस प्रकार से, और आप देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार से डिवाइस इसमें कनेक्ट है। तो ये लैपटॉप हो गया, ये आपका राउटर्स कनेक्ट है, file printer sharing, email server, तो इसमें सभी सारे सारी सभी प्रकार के डिवाइसेस आप कनेक्ट करके ब्रिज का कार्य कर सकते हैं। तो एक ब्रिज आपका बीच में लगा है और उससे आप अनेकों अनेक कनेक्शन आप कनेक्शन कर सकते हैं। तो ये आपका ब्रिज का डायग्राम है, और अगर आप डायग्राम चाहते हैं जैसे कि आपका डिवाइसेस के रूप में, तो वो भी आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा, आप, आप ब्रिज का डायग्राम डाल के देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ब्रिज का काम क्या होता है, किस प्रकार से काम करता है आप देख सकते हैं। तो ब्रिज का काम डेटा पैकेट पैकेट के डेस्टिनेशन को एग्जाम करना है, यानी कि वन एट ए टाइम या और डिसाइड करने की पैकेट को ईथरनेट सेगमेंट की दूसरी साइड के पास करना है या नहीं। तो दो आपके ब्रिज इस प्रकार से कनेक्शन होता है, मैं आपको बता देता हूँ। ये आपकी ब्रिज डिवाइस लगी हुई है यहाँ पे, तो बाकी इधर आपकी डिवाइसेस लगी हैं इस प्रकार से, बीच में आपका ब्रिज रखा हुआ है। तो ये जो ये जो आपके कनेक्शन है एक साइड के, एक साइड के कनेक्शन है, ये इनको इधर जाने से रोकता है, इधर इधर जाने से रोकता है। तो ये आपका ब्रिज यहाँ लगा हुआ है, जिसके माध्यम से ये जो कनेक्शन है वो आपके इधर नहीं जा पाएंगे। तो ये आपका कार्य करता है, और ये जो कनेक्शन वो आपके इधर नहीं जा पाएंगे क्योंकि यहाँ पे ब्रिज आपका लगा हुआ है। तो ये आपका काम बेसिकली करता है, जैसे कि यहाँ पे आपका क्या गया है, दूसरे साइड में नहीं करता है। ब्रिज भी रिपीटर्स एंड हब की तरह डेटा को एवरी नोड में ब्रॉडकास्ट करता है, लेकिन bridge media access control MAC address table को मेंटेन भी करता है, जो कि डेटा पैकेट्स में के, के फास्ट डेस्टिनेशन डिसाइड करके हेल्प करता है। The result is a faster quieter network with less collision. यह समझना जरूरी है कि ब्रिज ना ही एक राउटर है और ना ही फायरवॉल है। अगर सिंपल टर्म में बोलेंगे तो bridge behave like a network switch, example layer two switch. तो आपने समझ लिया, यहाँ पे सिंपल सा है। तो बेसिकली आपका ये कि डिवाइस है, ना कि आपका कोई राउटर है और ना ही कोई आपकी हब है। तो एक, एक तरह से स्विच आपका है ब्रिज, जो कि एक तरफ से दूसरी तरफ के कनेक्शन को रोकता है। ब्रिज का निर्माण बीच में कर दिया जाता है तो दोनों कनेक्शन को रोकने के लिए। और बेसिकली ये वर्क आपका करता है नेटवर्क लेयर टू पे और आपका मैक एड्रेस पे, जिससे कि आपकी कनेक्टिविटी और आपके नेटवर्क पे लोड जो होता है वो ज़्यादा नहीं होता है, और आपकी कनेक्टिविटी और इंटरनेट की स्पीड भी इस पर मेंटेनेंस की जाती है। और आपका जो लोड होता है नेटवर्क का, कितना ट्रैफिक आपका आ रहा है, कितने सर्वर कनेक्टेड है, ये चीज़ें आपको इसमें जानने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है अगर आप ब्रिज कनेक्शन करते हैं। तो ये था आपका ब्रिज का एग्जांपल विद सॉल्यूशन, मैंने आपको समझा दिया है। आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी में भी डाउट है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, इसमें क्या चीज़ है हमारे पास। तो नेक्स्ट हमारे पास है हब के बारे में। तो हब भी आपकी एक प्रकार की डिवाइस है, तो हब के बारे में जानेंगे। हब आपका क्या होता है तो देखते हैं। हब एक नेटवर्किंग डिवाइस होती है, तो जैसे कि आपका स्क्रीन पर लिखा हुआ है आप देख सकते हैं।
तो मैं आपको दिखा देता हूँ हब आपका किस प्रकार से होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये हब का पहले कनेक्शन देख लेते हैं, फिर मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर अगर बात करें तो ये आपका हब डिवाइस लगी हुई है। जैसे कि आपने देखा होगा, आप जब इंटरनेट कनेक्शन के लिए जाते होंगे तो आपसे बोला जाता होगा कि आपको एक पोल चाहिए, पोल के ऊपर डिवाइस लगेगी और उसके बाद आपका एक वायर नीचे गिरेगा जिसमें आपके स्विच वगैरह से आपका कनेक्शन किया जाएगा। जब आप इंटरनेट के लिए कनेक्शन के लिए जाते हैं किसी भी कंपनी के पास, तो इस प्रकार से आपका पोल बांधा जाता है और उसमें किसी प्रकार का बॉक्स यहाँ पे बांधा जाता है जिसको कि हब बोलते हैं, और इसमें फिर वो मल्टीपल कनेक्शन वो करके देते हैं। यहाँ से वायर डाल के आपके होम में आपको मल्टीपल कनेक्शन करके देते हैं जिससे कि आप अपना इंटरनेट एक्सेस कर सकें अपने घर पे। और ये जो होती है ये आपके किसी भी टावर से आपकी कनेक्टेड होती है, जिससे कि ये आपको रिपीटर्स के रूप में कार्य करती है और ये आपको इंटरनेट कनेक्शन आपके घर में देती है। तो हब के माध्यम से आप कितने कनेक्शन कर सकते हैं वो चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। तो हब के द्वारा आप पहले स्विच में कनेक्शन देंगे, स्विच से आप राउटर में दे सकते हैं और फिर वही प्रक्रिया चलेगी, फिर उससे आप हब से जहाँ जितने चाहे उतने कनेक्शन यहाँ पे, फिर यहाँ पे एक ब्रिज लगा दिया गया और उसके बाद यहाँ पे इस प्रकार से कनेक्शन आप कर सकते हैं। तो सिंपल सा स्टेप है, स्टेप बाय स्टेप आप इसमें कार्य करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं, थ्योरी मैंने आपको डायग्राम में समझा दिया आपको किस प्रकार से। तो हब एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो कि आने वाले सभी तरह की इंफॉर्मेशन को नेटवर्क के नेटवर्क में आगे एक्सटेंड करता है। इस प्रकार हब जो कि एक इंफॉर्मेशन मिलती है ये उसको अपने से कनेक्ट सभी डिवाइसेस के पास भेज देता है, बिना ये जाने ही कि इंफॉर्मेशन डेटा डिवाइस के लिए आई है या नहीं। हब में हब के पास ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं होता जो कि आइडेंटिफाई कर सके कि आई हुई इंफॉर्मेशन जो है आपकी है वो नेटवर्क में किसी डिवाइस के लिए है या इससे, इसलिए ये सभी इंफॉर्मेशन पैकेट के नेटवर्क को ब्रॉडकास्ट करता है। तो सिंपल सी भाषा में ये आपको कोई डिवाइस नहीं कि आपको ये नहीं बताया कि आप डेटा जो ले रहे हैं वो किस कंप्यूटर के लिए जा रहा है या किस कनेक्टिविटी के लिए जा रहा है या किस कस्टमर के लिए जा रहा है। ये सभी डेटा को ले लेती है और उसके बाद वो सभी में ब्रॉडकास्ट आपका कर देती है। तो सिंपल लैंग्वेज में है। आगे बढ़ते हैं इसमें। जब डिवाइस के पास इंफॉर्मेशन जाती है तो वो आइडेंटिफाई करती है कि इंफॉर्मेशन हमारे लिए है या नहीं, नहीं तो वापस से पैकेट्स को हब में भेज देती है। इस प्रकार हब में नेटवर्क ट्रैफिक ज़्यादा होता है एवं इसलिए ही हब को नॉन इंटेलिजेंट डिवाइस भी कहा जाता है। हब को छोटे नेटवर्क में जहां पर नेटवर्क ट्रैफिक ज़्यादा क्रिटिकल नहीं होता यूज़ किया जाता है, अच्छा होता है वहां पर यूज़ करना, इसलिए हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड इसमें यूज़ होता है। <clears throat> तो सिंपल सी बात है, मैं आपको बता देते हैं। तो हब आपकी एक इंफॉर्मेशन डिवाइस है जिस प्रकार से आप डेटा शेयर करते हैं, और अगर ये डेटा आपके लिए नहीं, मतलब आपका जो हब है वो आपको डेटा शेयर कर रहा है इंटरनेट के माध्यम से, तो अगर वो डेटा आपके लिए नहीं है तो वो डेटा जो है वो वापस आपका हब में स्टोर हो जाता है क्योंकि और ये एक छोटी डिवाइस है तो इसमें आप बड़े कनेक्शन नहीं करा सकते हैं या छोटे एरिया में इसको लगाया जाता है जहाँ पे ज़्यादा कनेक्शन ना हो और ज़्यादा क्रिटिकल इसमें वर्क ना किया जाए, हल्के कार्य के लिए, हल्के एरिया के लिए, हल्के कस्टमर के लिए, यानी कि एक दो तीन चार पाँच के लिए आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड पे आपका कार्य करता है। तो सिंपल सा ये आपका हब है। बाकी मैंने डायग्राम आपको पूरा समझा दिया है किस प्रकार से ये कनेक्टिविटी इसमें होती है। तो ये था सिंपल सा आपका हब। आगे बढ़ते हैं, इसमें हमारे पास है क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसमें हम लोग बात करेंगे स्विच की। तो सबसे पहले स्विच को मैं समझा देता हूँ डायग्राम के माध्यम से। मैंने सारे डायग्राम आपके सामने लिए हुए हैं। तो स्विच की बात करें, आपको देख रहे होंगे कि किस प्रकार से स्विच आपके जो होते हैं वो आपके हब हो गई, ब्रिज हो गई, रिपीटर्स हो गई, किसी भी डिवाइस से आपके कनेक्ट होते हैं, राउटर हो गई, सबसे आपसे कनेक्ट हो जाते हैं, जो कि लैन केबल के माध्यम से कनेक्ट होते हैं। और जो आपके स्विच होते हैं वो आपके पोर्ट उनमें होते हैं पीछे, जिसमें आर जे फोर्टी फाइव की आपकी केबल कनेक्टर होती है, इसको लैन केबल कहते हैं, लैन वायर कहते हैं, जो कि आपकी ऑप्टिकल फाइबर के रूप में हो सकती है या फिर आपकी कैट सिक्स वायर आपकी वायर आती हैं उनके रूप में हो सकती है। तो इसमें आप देख सकते हैं इस प्रकार से स्विच बने होते हैं। तो ये आपके चार पोर्ट हो गए, आठ पोर्ट हो गए, सोलह पोर्ट हो गए और चौबीस पोर्ट, बत्तीस पोर्ट, इस प्रकार से पोर्ट के रूप में आते हैं कि जितने जितने ज़्यादा आपको कनेक्शन चाहिए होंगे तो उतने बार आप पोर्ट के यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपके स्विच होते हैं, इस प्रकार से इसमें स्विचेस लगे होते हैं, इसमें आप केबल कनेक्ट करके डायरेक्टली आप अपने कंप्यूटर से इसको कनेक्ट करके एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट। इसमें आप दो कनेक्शन करेंगे, एक यहाँ पे आपका मेन वायर आएगा जो कि आपका डिवाइस से आएगा, जो भी आपकी डिवाइस लगी होगी, आपके रिपीटर साहब जो भी आपका लगा होगा, जो भी कनेक्शन आपका होगा आपके पोल पे, वहाँ से एक डिवाइस आएगी वो इसमें लगेगी, पावर कनेक्टर लगेगा। और उसके बाद सिंपल सा लैन केबल आपके कंप्यूटर में यहाँ से ये कंप्यूटर के माध्यम से सीपीयू में अटैच होता जाएगा। जितने भी आप कनेक्शन चाहेंगे तो जितने भी आप पैकेट होंगे उतने ज़्यादा कनेक्शन आप इसमें कर सकते हैं। तो कनेक्शन किस प्रकार से होता है वो मैंने आपको दिखा दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि इमेज के माध्यम से यहाँ पे 24 पोर्ट के ये आपके पोर्ट लगे हुए हैं। तो इस प्रकार से आप इसमें कनेक्शन करते हैं। तो अगर इसमें ऐसा नहीं है कि अगर आपका एक पोर्ट ख़राब है तो आपका एक ही कंप्यूटर बंद होगा, सारे उसमें नेटवर्क नहीं बंद होगा जब तक कि आपकी मेन लाइन नहीं ख़राब होगी, जो कि इस कनेक्शन पे होगी, मेन लाइन जो आपकी यहाँ पे जुड़ी होगी। बाकी ये सॉकेट आपके काम करते रहेंगे। इसमें आपको इंडिकेटर लाइट मिलेगी वो जो कि आपकी ब्लिंक होती है। तो अब चलिए देख लेते हैं कि क्या है आपका स्विच। तो स्विच जो जो कि इंटेलिजेंट डिवाइस भी कहा जा सकता है। स्विच को छोटे एवं बड़े सभी तरह के नेटवर्क में यूज़ किया जाता है। स्विच में जब किसी डिवाइस में कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो स्विच उस इन्फॉर्मेशन को ब्रॉडकास्ट नहीं करता है। सिंपल सी बात समझें यहाँ पे, जो कि आपका इससे पहले जो क्वेश्चन था हब में था, वो आपको ब्रॉडकास्ट करता था, आपकी आपकी इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता था। स्विच जो है आपका वो इन्फॉर्मेशन लेगा लेकिन वो आपको ब्रॉडकास्ट नहीं करेगा। स्विच के पास अपना डेटा स्टोर करने का कोई स्पेस नहीं होता है। सबसे बड़ी बात यह है कि स्टोर करने का स्पेस होता है जहाँ पर जो, जहाँ पर वो चेक करता है कि आने वाले पैकेट किसी डिवाइस के लिए है। तो यहाँ पे आपको समझना है, जो स्विच के पास है वो आपका डेटा स्टोर करेगा। उसके पास क्योंकि उसमें सॉकेट होते हैं, आपने देखा, मैंने बताया आपको, जैसे कि आठ हो गए, बस सोलह हो गए या चौबीस पोर्ट हो गए, सब में अलग अलग सॉकेट हैं। तो उससे आपका क्या होगा कि वो पर्टिकुलर सॉकेट से जो भी कनेक्शन कंप्यूटर में जुड़ा होगा वो उसको इन्फॉर्मेशन भेजेगा, वो सबको नहीं भेजेगा। अगर कनेक्टिविटी नहीं हुई होगी तो वो वहाँ पे कनेक्ट आपको डेटा स्टोर नहीं करेगा, डेटा आपको नहीं सेंड करेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे <clears throat> स्विच के पास अपना डेटा स्टोर करने का स्पेस होता है जहाँ पर वो चेक करता है कि आने वाले पैकेट किसी डिवाइस के लिए, किस डिवाइस के लिए आपके लिए वो डेटा आपका शेयर किया जा रहा है। स्विच के पास सभी नेटवर्क डिवाइसेस के फिजिकल एड्रेस सेव होते हैं। उनको चेक करने के बाद स्विच इंफॉर्मेशन को सीधे उस डिवाइस पर भेज देता है एवं इंफॉर्मेशन को ब्रॉडकास्ट किए बिना इससे नेटवर्क में पैकेट ट्रांसफ़र की स्पीड फास्ट होती है और नेटवर्क में अननेसेसरी ट्रैफिक भी नहीं बढ़ता है। इससे हाफ फुल और हाफ और फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन का मोड होता है। तो सिंपल सी बात है, अगर आप स्विच का यूज़ करते हैं तो उसमें आपको नेटवर्क कनेक्टिविटी में कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि उसमें आपको पर्टिकुलर डिवाइडेड हो जाते हैं नेटवर्क आपके, तो उससे आपका जो नेटवर्क शेयरिंग होगा, आपका इंटरनेट की स्पीड होगी, उस पर आपको काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा और आपकी स्पीड अच्छी आपको मिलेगी, क्योंकि वो जो डेटा है वो अलग अलग पर्टिकुलर पे जा रहा है, इसमें डेटा आपका मैच नहीं करेगा, आ, कोई मतलब कह सकते हैं फिक्स नहीं होगा उसमें डेटा। तो इसलिए आपका ये डिवाइस सबसे बेस्ट है नेटवर्क ट्रांसफ़र मोड के लिए। और ये आपकी जो वर्क करती है हाफ और फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड पे कार्य करती है। आगे देखते हैं इसमें क्या है। तो इतना ही है आपके स्विच का नोट्स। सो सिंपल सा है, एक पेज का आप इसको देख सकते हैं। बाकी अगर और ज़्यादा चाहते हैं तो आपको और आंसर लंबा मिल जाएगा, बाकी इतने आप लिख सकते हैं इसके बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि हमारे पास है राउटर। तो अब राउटर के बारे में देखते हैं। तो राउटर का पहले देख लेते हैं आपको क्या होता है, राउटर आपको दिखा देते हैं। तो ये है पूरा राउटर का डायग्राम, मैंने आपको समझा दिया, स्क्रीन पर देख लें। जिसको कि हम लोग वाईफाई बोलते हैं वही आपका राउटर होता है। हम लोग वाईफाई बेसिकली यूज़ करते हैं, राउटर का हम लोग बहुत ही कम यूज़ करते हैं, बहुत लोग रूटर बोलते हैं, मैं आपको राउटर बोल रहा हूँ। तो जो भी आपको अच्छा लगे बोलने में वो आप बोल सकते हैं। बेसिकली है आपकी ये नेटवर्क डिवाइस, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं इसमें समझना है। राउटर आपकी एक नेटवर्क डिवाइस है, जैसे कि मैं भी यूज़ करता हूँ, जैसे कि इसमें आप देख रहे होंगे माई डी लिंक लिखा हुआ है, तो इसी प्रकार से मेरे पास जो डिवाइस है वो मैं आई बॉल की यूज़ करता हूँ, तो उससे आपको कोई मतलब नहीं है, डिवाइस का आपकी कोई भी हो सकती है। बेसिकली इसका वर्क क्या होता है, किस प्रकार से कार्य करती है, तो वो आपको समझना है। तो पूरा राउटर के बारे में देख लेते हैं। तो राउटर आप देख सकते हैं डबल एंटीना, सिंगल एंटीना, तीन एंटीना, फोर एंटीना, कितने भी एंटीना के आपके राउटर हो सकते हैं, उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि कितने आपके एंटीने का राउटर है। और उससे उससे राउटर से आपके एंटीने से क्या फ़र्क होता है कि आपकी जो रेंज होती है वो आपकी बढ़ जाती है, ना कि आपका स्पीड से उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। सिर्फ आपकी रेंज के लिए राउटर का जो एंटीने लगे होते हैं वो आपका कार्य करता है। जैसे कि अगर सिंगल एंटीना होगा तो बेसिकली उसकी जो रेंज होगी वो आपकी 100 मीटर के अंदर होगी। डबल एंटीना होगा तो उसकी रेंज मान सकते हैं आप 300 के अंदर होगी। तो इस प्रकार से 300 मीटर आपकी होगी। तो इस प्रकार से आपके एंटीने की स्पीड जो रेंज होती है, कनेक्टिविटी होती है, वो उस पर वर्क करती है। आपके जो राउटर उसके कनेक्शन की बात करें तो इसमें आपको एक पावर पोर्ट मिलेगा जिसमें कि आप पावर से कनेक्ट करेंगे। एक यूएसबी पोर्ट इसमें आपको दिया है, यूएसबी थ्री पोर्ट है, ये अलग चीज़ हो गई। और इसमें आपको एक वैन पोर्ट मिलता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वैन पोर्ट आपका किस प्रकार से कनेक्टिविटी करता है आपके राउटर में, तो वैन पोर्ट आपका जो मेन डिवाइस आपकी जो आएगी, मेन कनेक्शन आएगी, जो कि आपकी डिवाइस से हो सकती है, आपकी हब से, स्विच, राउटर किसी से भी हो सकती है। और सेकंड हो गई आपकी आपकी जो ऑप्टिकल फाइबर केबल होती है उनसे जो फाइबर की कनेक्टिविटी होती है वो यहाँ पे पोर्ट आती है, डायरेक्ट इसमें जुड़ेगी आपके पी ओ एक्स से, जिसको कि डिवाइस ही बोलते हैं, आपकी फाइबर कनेक्शन की डिवाइस बोलती है, वो यहाँ पे कनेक्ट होगी। उसके बाद ये लैन पोर्ट भी इसमें होते हैं, अगर आप ये यूज़ करते हैं तो आपको स्विच की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये आपका स्विच का काम भी करता है और आपका वैन का भी काम करता है। तो ये सबसे बेस्ट डिवाइस है। और इसमें एंटीने होने के साथ साथ ये आपका वायरलेस यानी कि आपके मोबाइल लैपटॉप को भी कनेक्ट करता है। तो ये इसलिए आपकी बेस्ट डिवाइस है, आपके स्विच से भी अच्छी आपकी ये कार्य करती है, स्पीड भी कनेक्टिविटी आपको इसमें मिलती है। तो ये आपका डिवाइस है। यहाँ से आप लैन कनेक्शन के माध्यम से अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसका यूज़ नहीं करते हैं, मान लीजिए आपको वायरलेस यूज़ करना है तो आपने सिर्फ वैन कनेक्शन ले लिया और इसकी कनेक्टिविटी कॉन्फ़िगरेशन आपने कर दी आईपी एड्रेस से। उसके बाद आप इसको वायरलेस एक्सेस कर सकते हैं अपने लैपटॉप पे, अपने मोबाइल पे, कहीं भी आप चाहते हैं, टेलीविज़न पे, जहां आप चाहते हैं उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बेसिकली क्या बोलते हैं हम लोग, वाईफाई। तो आगे चलते हैं, अब इसके बारे में थोड़ी आपको समझा देते हैं। तो राउटर एक हार्डवेयर डिवाइस है जो कि एक इनकमिंग नेटवर्क पैकेट्स को रिसीव करने के बाद एनालाइज करने करके दूसरे नेटवर्क में फॉरवर्ड या मूव करते हैं। अगर हम इंटरनेट के केस में राउटर की बात करते हैं तो राउटर पैकेट्स को एनालाइज करके नेक्स्ट नेटवर्क पॉइंट का पता लगाकर पैकेट को डेस्टिनेशन पर फॉरवर्ड कर देता है। तो सिंपल सी बात है कि आपके एक हार्डवेयर डिवाइस है और ये आपके डेटा को एनालाइज करता है और एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में उसको मूव करा देता है, जिससे कि आपका डेटा एक्सेस हो सके और आपकी नेटवर्क पॉइंट पे पता चल पता चल सके कि आपका कहाँ पे डेटा फॉरवर्ड हुआ है। सिंपल सा है, आगे बढ़ते हैं। राउटर पैकेट को दूसरे नेटवर्क इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट, ड्रॉप या फिर दूसरे नेटवर्क रिलेटेड ऑपरेशन भी परफॉर्म करता है। राउटर्स को अगर सिंपल लैंग्वेज में डिफाइन किया जा सके तो एक स्मॉल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है जो कि मल्टीपल कंप्यूटर नेटवर्क को वायर्ड और वायरलेस कनेक्शन की हेल्प से आपस में कनेक्ट करती है। एंड जो भी पैकेज राउटर्स को रिसीव होते हैं उनको एनालाइज करके दूसरे नेटवर्क में पासवर्ड या पास कर देती है। तो सिंपल से लैंग्वेज में अगर आपको राउटर का क्वेश्चन मिलता है तो आप इस प्रकार से इसका आंसर दे सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, तो वीडियो को पॉज कर लें, आंसर यहाँ से नोट कर सकते हैं। बाकी इसकी सारे पीडीएफ आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। जब राउटर के पास कोई पैकेट आता है तो राउटर्स डेस्टिनेशन नेटवर्क का एड्रेस एवं इंटरनल राउटर टेबल चेक करने के बाद डिसाइड करता है कि पैकेट को किस पोर्ट या नेटवर्क में फॉरवर्ड करना है। राउटर एक लेयर थ्री नेटवर्क डिवाइस है या ओएसआई मॉडल नेटवर्क लेयर पर ऑपरेट करती है और राउटर्स की मेमोरी में एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कि दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम की तुलना में बहुत ही कम स्टोरेज लेता है, जो कि पॉपुलर आपका जो है नेटवर्क ऑपरेटर है आपका WiFi Cisco inter network operating system, जिसको आईओएस एंड DDWRT भी कहा जा सकता है। तो आपने देखा यहाँ पे राउटर आपका किस प्रकार से कार्य करता है, किस प्रकार की डिवाइस है और किस प्रकार की कनेक्टिविटी आपको शेयर करता है और किस नेटवर्क काम करता है आपका ये network layer three data link layer जो आपकी OSI layer होती है साथ, उस नेटवर्क लेयर थ्री में आपका ये वर्क करता है। और ये इसमें बेसिकली इसका एक बार आप कॉन्फ़िगरेशन कर देंगे, उसके बाद आप इसको किसी भी डिवाइस से पासवर्ड के माध्यम से, लॉगिन के माध्यम से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं और अपने डिवाइस को भी सुरक्षित आप कर सकते हैं और इंटरनेट की स्पीड भी आपको इससे काफ़ी अच्छी मिलेगी। तो ये था आपका राउटर। सिंपल सी भाषा में मैंने आपको समझा दिया है। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, राउटर के बाद देखते हैं हमारे पास क्या टॉपिक है। तो राउटर के बाद हमारे पास टॉपिक है जो कि डिफरेंशिएशन है यहाँ पे मॉडम वर्सेस राउटर में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है। तो इसमें डिफरेंशिएशन है, तो मैंने दोनों को ले लिया है, मॉडम और राउटर में डिफरेंशिएशन काफ़ी सिंपल है, काफ़ी सिमिलर है और थोड़ा सा सही अंतर है, वो आपको बता देते हैं। सबसे बड़ा डायग्राम पे चलते हैं। तो मॉडम के राउटर मैंने आपको दिखा दिया कि राउटर आपका क्या होता है। तो मॉडम आपने देख लिया, मॉडम ये आपका है और राउटर जैसे कि मैंने आपको भी दिखाया था, डिवाइस जो थी इस प्रकार से इसमें आपको एंटीने यहाँ मिलते हैं। तो ये आपका राउटर हो गया और ये आपका हो गया मॉडम। तो मॉडम आपके इस प्रकार से डोंगल जिनको कहते हैं, वो फोर जी हो सकता है, थ्री हो सकता है, किसी भी कंपनी का हो सकता है। तो ये किस प्रकार से काम करता है ये आपको बता देते हैं। तो जो आपका मॉडम होता है वो एक प्रकार की डिवाइस है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, जिसके माध्यम से आप वायरलेस कनेक्टिविटी अपने मोबाइल लैपटॉप मोबाइल पे तो आप नहीं कर सकते हैं, अपने डायरेक्ट ही यूएसबी पोर्ट के माध्यम से अपने कंप्यूटर, मोबाइल या लैपटॉप पे कनेक्टिविटी ले सकते हैं डायरेक्ट, जो कि आपका वर्क करता है डायरेक्टली नेटवर्क पे। इसमें कोई आपको लैन पोर्ट की ज़रूरत नहीं, इसमें कोई सॉकेट की ज़रूरत नहीं, इसमें आपको कोई डिवाइस की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली आप इसको प्लग एंड प्ले के माध्यम से इसमें कनेक्टिविटी ले सकते हैं, जो कि आपको डेटा शेयर करता है कंपनी के टावर के माध्यम से, नेटवर्क के माध्यम से, वहाँ से आपको डेटा शेयर करेगा और आप इसको लॉगिन के माध्यम से अपने कंप्यूटर डिवाइस, लैपटॉप में भी आसानी से एक्सेस कर सकते हैं बिना किसी वायर के, बिना किसी डिवाइस के। तो ये आपकी वायरलेस कनेक्टिविटी एक तरह से है, लेकिन इसमें स्पीड का आपको इफेक्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये वायरलेस नेटवर्क है, इसमें कोई आपका आ, कोई डिवाइस नहीं कनेक्ट है कि इसमें जो आपका जो रेंज है वो नहीं इसमें कनेक्ट है, क्योंकि इसमें आपको अप डाउन नेटवर्क की कनेक्टिविटी मिलती है, इसमें कोई आपको फ्रिक्वेंटली नेटवर्क नहीं मिलता है, तो इससे आपको इसमें दिक्कत हो सकती है, जो कि इसका डिसएडवांटेज में आप इसमें लिख सकते हैं। इसके एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, ये आप इसमें एक्सप्लेन कर सकते हैं, कंपेयर करके आप बता सकते हैं। तो आप क्वेश्चन देखते हैं किस प्रकार से हैं।
जब किसी भी आईएसपी से इंटरनेट कनेक्शन लिया जाता है, यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो आपको इंटरनेट देता है, इंटरनेट लिया जाता है तो वो या तो टेलीफोन केबल के जरिए या फिर ईथरनेट के जरिए कनेक्शन देता है। तो मैंने आपको बताया कि जो आप जब आप किसी कंपनी से इंटरनेट लेने जाएंगे, वाईफाई का कनेक्शन लेने जाएंगे, तो वो आपको केबल और टेलीफोन के माध्यम से आपको या डिवाइस के माध्यम से आपको इंटरनेट देगा। उसके पास कोई प्रावधान नहीं हो कि आपको सिर्फ डोंगल दे दे और आप जाके इंटरनेट एक्सेस कर सकें, ऐसा कोई प्रावधान नहीं होता है। तो आईएसपी के पास जाएंगे तो आपको डिवाइस और केबल का कनेक्शन लेना पड़ेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे है, जब कनेक्शन टेलीफोन केबल के थ्रू किया जाता है तो उसे मॉडम में लगाना होता है, क्योंकि मॉडम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है और डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करने का काम करता है। अब ये अब इस मॉडम को हमको आगे एक केबल के जरिए राउटर से कनेक्ट करना होता है। राउटर के में कनेक्ट करने के बाद वो राउटर के एक ज़्यादा एक से ज़्यादा कंप्यूटर को कनेक्ट कर सकता है according to router and port connectivity. तो जितनी कनेक्टिविटी आपके राउटर में होगी, जिसको मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ भी राउटर के बारे में, वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, कोई अलग चीज़ नहीं है। तो आप इसको देख लें, वीडियो को पॉज कर लें, इसको लिख लें। आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या है और। तो राउटर से कनेक्ट होने पर कंप्यूटर को राउटर डीएचसीपी से आईपी एड्रेस देने के अलावा इंटरनेट से कनेक्ट करने का काम भी करता है। जब किसी कंप्यूटर को राउटर से कनेक्ट किया जाता है तो राउटर उसको एक आईपी एड्रेस प्रदान करता है और उसको नेट के जरिए मॉडम से होते हुए इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड प्रोवाइड करता है। दोनों में डिफरेंस आपका क्या होता है, मॉडम आपका जो है आपको आईएसपी से टेलीफोन लाइन से आरजे इलेवन पोर्ट के जरिए इंटरनेट से कनेक्ट करता है, जबकि राउटर एक से ज़्यादा कंप्यूटर को सेम नेटवर्क में ज्वाइन करने के लिए अलाउ करता है। तो इसमें दोनों की कनेक्टिविटी आप अलग आपको देखने को मिलेगी। आर जे इलेवन है पोर्ट आपका लगता है, जो कि आपके मॉडम की बात करें तो मॉडम की आपकी डिवाइस जो आती है उसमें उसमें छोटा पोर्ट होता है आपका, तो उसको आर जे फोर्टीन कहते हैं। और जो आपका लैन का पोर्ट होता है उसमें आर जे फोर्टी फाइव की केबल लगती है, जो कि आपका पोर्ट काफ़ी बड़ा होता है। वो आपका टेलीविज़न में भी आपको देखने को मिल सकता है। मॉडम काम आपके आईएसपी के आए हुए एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में और डिजिटल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने का काम करता है, जबकि राउटर का काम मॉडम से मिलने वाली इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर में डिलीवर करने का कार्य करता है। तो ये सिंपल सा भाषा में आपका मॉडम जो है आपको एनालॉग सिग्नल से डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है और डिजिटल से एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने का कार्य करता है और आपके इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर में डिलीवर करता है। तो सिंपल सा है, इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या हमारे पास क्वेश्चन है। तो मॉडम को एक से ज़्यादा कंप्यूटर से नहीं कनेक्ट किया जा सकता है, जबकि राउटर को एक से ज़्यादा कंप्यूटर से कनेक्ट किया जा सकता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, तो मॉडम में आपको ये आपका मॉडम है, टेलीफोन का जो मॉडम होता है, ये इसकी केबल यहाँ से कनेक्ट होती है। <clears throat> और राउटर मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ये आपकी वैन पोर्ट आ गई। उसके बाद इसमें आपको स्विच जितने मिलेंगे उतने आप कनेक्शन इसमें कर सकते हैं, और जो मॉडम आपका रहेगा उसमें आप एक ही कनेक्शन कर सकते हैं। तो मैंने आपको जो दिखाया था वो वायरलेस डोंगल था, उसका कनेक्शन अलग होता है, और मॉडम जो आपका टेलीफोन लाइन है उसका कनेक्शन आपका अलग होता है। तो तीन प्रकार की डिवाइस यहाँ पे आपकी हो गई। <clears throat> आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें आगे क्या क्वेश्चन हमारे पास है।
उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन आता है रिपीटर्स। तो रिपीटर्स आपके क्या होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट डिवाइस है और काफ़ी बड़ी डिवाइस है जिसका कि हम लोग यूज़ बगैर इसके यूज़ नहीं कर सकते इंटरनेट। तो रिपीटर्स के बारे में समझते हैं क्या चीज़ है। सबसे पहले डायग्राम पे ले चलते हैं रिपीटर्स किस प्रकार से आपको दिखता है। तो ये आपके रिपीटर रिपीटर्स की डिवाइस है। बेसिकली आपने हो सकता है ना भी देखी हो, ये तभी आप देखेंगे जब आप किसी कंपनी में काम करेंगे, नेटवर्किंग की डिवाइस में काम करेंगे। तो मैंने किया हुआ है, तो आप अगर कभी किए हों किए होंगे आपने कभी, या किसी आईएसपी कंपनी के ऑफिस में गए होंगे जहाँ से आप इंटरनेट कनेक्टिविटी ली होगी, उनके अगर सर्वर रूम में जाएंगे तो वहाँ आपको तमाम इसी प्रकार की डिवाइसेस मिलेंगे, स्विच, रिपीटर, हब, राउटर्स और रैक मिलेंगे बड़े बड़े, आपको इसमें सर्वर लगे होंगे, सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो चलिए रिपीटर्स की बात करते हैं किस प्रकार से काम करती है। तो रिपीटर एक वायरलेस एक वायरलेस रिपीटर जिसको कि वायरलेस रेंज एक्सचेंजर भी बोलते हैं, एक्साइटिंग सिग्नल को वायरलेस राउटर व वायरलेस एक्सेस पॉइंट में आगे फॉरवर्ड करने के लिए रीब्रॉडकास्ट करता है। तो सिंपल बात हम समझे, आपका जो रिपीटर्स है वो आपके वायरलेस राउटर और वायरलेस एक्सेस पॉइंट जो आपके वायरलेस कनेक्टिविटी है उसको आगे रीब्रॉडकास्ट करने में या फॉर डेटा को फॉरवर्ड करने का काम आपका करता है वायरलेस एम्बेसडर के माध्यम से। जब दो या दो से अधिक होस्ट हो गए आपके, जो कि होस्टिंग किस प्रकार से I triple E आठ सौ दो पॉइंट ग्यारह प्रोटोकॉल के माध्यम से, जो कि आपके इंटरनेट की प्रोटोकॉल है, इसके माध्यम से आप, आप आपस में कनेक्ट करता है एवं डिस्टेंस ज़्यादा हो तो वायरलेस रिपीटर को एक गैप में ब्रिज करने के लिए यूज़ करते हैं। वायरलेस रिपीटर में ज़्यादातर होम एंड स्मॉल ऑफिस में signal range and strength in screen करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपने देखा यहाँ पे वायरलेस कवरेज को एक्सटेंड करने का एक बेटर अल्टरनेट है कि सेकेंडरी बॉक्स को ऐसे वायरलेस एक्सेस पॉइंट कॉन्फ़िगर करो, फिर लैन पोर्ट से इस सेकेंडरी बॉक्स को प्राइमरी बॉक्स राउटर की लैन पोर्ट से वायर से कनेक्ट करके उसे यूज़ करो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दो पोर्ट आपको दिए गए, तो इसमें आपके अलग इसमें आपके केबल कनेक्ट होंगी और इसमें आपके जो यहाँ पे दिया गया है जैसे कि प्राइमरी कॉन्फ़िगरेशन में आपकी वायरलेस और लैन पोर्ट आपकी प्राइमरी बॉक्स में लैन पोर्ट यहाँ पे आप इसमें कनेक्ट करेंगे। तो वही आपका दिया गया है यहाँ पे इस प्रकार से। आगे चलते हैं। टेलीकम्युनिकेशन में रिपीटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि सिग्नल को रिसीव करता है एंड फिर हायर लेवल एवं हायर पावर के साथ ट्रांसमिट कर, करता है, आगे ट्रांसमिट करते हुए इसको आगे फॉरवर्ड कर देता है, जिससे कि सिग्नल को लॉन्गर डिस्टेंस एंड कवर किया जा सकता है। There are several different types of repeater. तो डिफरेंस आपके यहाँ पे दिए गए हैं कितने प्रकार के होते हैं। तो रिपीटर्स को टेलीफोन लाइन में एक एम्पलीफायर होता है, एम्पलीफायर का काम करता है। एक ऑप्टिकल रिपीटर्स में ऑप्टी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो कि लाइट बीम को ऑप्टिकल फाइबर केबल में एम्पलीफाई करता है एंड एक रेडियो रिपीटर जो कि रेडियो सिग्नल को रेडियो ट्रांसमिट करता है। तो अगर आप इस डिवाइस को देखेंगे आगे की तरफ तो इसमें लाइटें लगी होती हैं, इसमें डायग्राम मैंने लिया नहीं इसमें, तो इसमें लाइटें लगी होती हैं काफ़ी सारी ग्रीन, ग्रीन और रेड के रूप में। तो जब आप इसमें डिवाइसेस कनेक्ट करेंगे, मान लीजिए आपकी कनेक्टिविटी टूटती है तो यहाँ पर रेड लाइट आपको दिखाई देगी, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी फाइबर की कनेक्टिविटी कहाँ पे ब्रेक हुई है, किस जगह पे, कहाँ से कितनी स्पीड ब्रेक हुई है, कितने डुप्लेक्स पे जा रही है, वो सारी चीज़ें इसमें बी एक्स के रूप में आपकी कन्वर्ट होती हैं, आपको दिखाई दे जाती हैं। तो वही है आपका यहाँ पे पूरा ट्रांसमिशन जो यहाँ पे दिया गया इसका टेलीकम्युनिकेशन आपके रिपीट, आपके रिपीटर्स का। तो ये था पूरा रिपीटर्स की इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी। तो थैंक यू फॉर वाचिंग। आशा करते हैं आपको सारे क्वेश्चन के आंसर समझ में आएगा विद डायग्राम। अभी भी कोई दिक्कत है किसी भी क्वेश्चन को समझने में, किस प्रकार से इसके आंसर लिखने हैं, तो आप कमेंट में पूछ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर कर दें, जिससे अधिक से अधिक लोग इसी प्रकार के हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें और अपने पेपर को क्लियर कर सकें।